अब चले देखें हम लोग स्टार्ट कर जा रहा है अपने एक और चप्टर के साथ जिसका नाम है कॉडिनेशन कंपाउंट्स इंपोर्टेंट चप्टर है इस बार इससे और बांडिंग से इतलीस दो से तीन से जादा भी आपको यहां पर मिल सकते हैं आसान चप्टर है और इंपोर्टेंट भी है साथ ही साथ कि है एक पर पर करते हैं लोग मेजर काम की बात करते हैं तो किसी भी कॉंप्लेक्स कंपाउंड के ना मेजर दो पार्ट होते हैं आपको सिखाऊं कि यह आपका एक पार्ट है के पूर्ट एफ एफ इस तरह की कंपाउंड को हम लोग क्या बूलते हैं इसका कॉडिनेशन स्पियर क्या बूलता है यह वाला पार्ट जो है यह नॉन आयोनाईजेबल होता है हलो आराध्या गुड इवनिंग ठीक है तो यह वाला पार्ट जो है यह आपका नॉन आयोनाईजेबल पार्ट है यह टूटता नहीं है और यह जो बाहर वाला पार्ट होता है यह वाला यह इसका आयोनाईजेबल पार्ट होता है तो इसे हम आयोनाईजेशन स्पियर भी बोलता है this is called ionization sphere या फिर आप इसे coordination sphere के नाम से भी जानते हो counter ion के नाम से जानते हो counter ion के नाम से जानते हो यह जो आपका coordination sphere है इसके अंदर क्या होता है यह एक metal atom है जिसको हम लोग बोलते है central metal ion या फिर central metal atom is bonded with bonded with six other groups through coordinate bond जिसके यहाँ पर six है तो छे groups के साथ ही किसके दुरू bonded है coordinate bond के दुरू bonded है यह जो यहाँ पर आपको number दिखाई यह जो groups in groups को हम बोलते है लिगेंट्स क्या बोलता है लिगेंट्स तो जो आपका central metal atom होता है जैसे फी है फी इन लिगेंट्स के साथ coordinate bond की थू बॉंडड़ होता है कोई भी complex compound जब बनते है तो जो आपका central metal atom है वो एक लूइस एसिड की तरह काम करता है वो यह यह जो इनाइड आयन इसके साथ coordinate bond से bonded होता है लाइक दिस तो यह पूरा का पूरा जो पार्ट बनता है इसको हम लोग कोईशन स्पेर गोलता है और इसके साथ इसके counter आयन होता है 4K प्लस यह इस compound को जब हम पानी में डिलते को ब्रेक नहीं होने का मतलब यह है कि पानी में करने पर यह टूटेगा नहीं मरभ यह टूटेगा किस पॉइम में है चुक्ED मारा मतलब यह होता है कूछ लोग समझते की रियक्ट post नहीं करेगा पलब यह आपको सिखाया था कि अगर आपके पास एक complex बनता है आज़ो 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 के टू सी यू सी एन होल फूर का और एक के टू सी डी सी एन होल फूर का तो मैंने सिखाया था आपको last class ही अगर आप h2s इसमें pass करो तो यह react नहीं करेगा लेकिन इसमें h2s pass करो तो आपको cds का yellow ppt में देखाया है तो हम यह नहीं कह सकते कि complex component react नहीं करेंगे कर सकता है react इसके h2s के respect में यह complex कैसा है imperfect और यह complex कैसा हो गया perfect तो react कर सकता है बट basic terminology यह है यह आपका central metal ion है यह central metal item है यह ligand है यह आपका counter ion है और यहां इस coordination sphere के अंदर यह non ionizable होता है non reactive नहीं होता है non ionizable होता है और यहां पर यह coordinate bond की तुरू bonded होता है जितने coordinate bond बन रहे हैं वो इसका क्या कहलाता है coordination number कहलाता है पहली basic बात यह आपको यहां पर दिखना चाहिए अब ऐसे ही आपके पास जो इनके अंदर second category होती है दो category होती है एक आपके पास होता है double salts और एक आपके पास होता है coordination या फिर complex compounds तो इस दो major category होती है salts की double salts जैसे आपके पास हो गया kcl.mgcl2.6h2o पता उसका नाम तो यह है carnalite तो यह double salt डबल salt क्या होता है जैसे आप इसे पानी में dissolve करोगे यह पूरा पूरा अपने ions के अंदर break हो जाएगा पानी तो पानी मिलके पानी पानी हो जाएगा और यह तीन तरह के आपको aqueous ions मिलते हैं वहीं जो आपने वे तोदे पर देखा जो आपका complex compound है अगर आप इसे पानी में dissolve करोगे तो पानी में dissolve पर यह तूटेगा लेकिन अपने सभी ions के अंदर नहीं तूटेगा इस तरह से एगा तो यहाँ पर देखें इसका जो aqueous solution है solution will give इनको पहचानने का तरीका होता है विल गिव positive test of k plus mg2 plus and clr अपने सभी ions के positive test देगा लेकिन यह जो solution है will not give positive test of ना तो यह fe 2 plus का positive test देगा और ना ही cn minus का देगा सिर्फ कौन सायन का दे सकता है k plus ion का दे सकता है यह अप सभी समझते इस category को फिर complex compounds को भी more further categorize कर सकता है कैसे इसे आपने यह देखा यह बाला जो complex है इसमें cation जो है वो simple है और anion जो है वो कैसा है complex है तो यह हो गया compound of simple cation and complex anion आपके पास compound ऐसा भी हो सकता है c o n h 3 whole 6 s o 4 यहाँ पर क्या है यहाँ पर cation complex है और anion कैसा है simple है फिर आपके पास ऐसा भी complex हो सकता है c u n h 3 whole 4 and p t c l 4 like this इसमें क्या है cation भी complex है और anion भी कैसा है complex है फर्दर अगर आप देखें इन सभी के अंदर यहाँ देखो सारे के सारे छे के छे लिगेंड अनिस्तरी है यहाँ पर कहा गया यह रहा छे के छे लिगेंड कैसे है same type के लिगेंड है तो इनकों लोग बोलते हैं होमोलेप्टिक क्या बोलते हैं होमोलेप्टिक कॉंप्लेक्स जब सारे लिगेंड एक ही टाइप के हों अगर complex ऐसा है मानलो c o n h 3 whole twice c n 2 b r 2 अलग अलग टाइप के लिगेंड हैं ऐसे complex को लोग क्या बोलते हैं हेट्रोलेप्टिक कॉंप्लेक्स पहले आपको बेसिक आइडिया होना अच्छी complex तूलस conscious के बारे अब चलते हैं हैं से आगे और इनके तुर सीजोता है उनको देकते हैं आपने देख लिया दो मैज़र टॉम इक होता है और टॉम ऐसा होता है लिगेंट के टाइप होता है लिगेंट को हम चार्ज के वेसिस पर केटेगरेज कर सकते हैं तो आपके पास positively charged ligands हो सकते हैं तो positively charged ligands के लिए हम लोग क्या करते हैं एक suffix यूज करते हैं तो जैसे आपके पास होता है hydrazine NH2 NH2 यह है hydrazine ठीक है यह न्यूट्रल है यह न्यूट्रल लिगेंट में आएगा भी लेकिन इसी पर मैं positive charge लगा दूँ एक एच प्लस दे दूँ तो देखो लिगेंट का काम क्या होता है electron pair देना यहां पर दो नाइट देने जो अपने electron pair डोनेट कर सकते हैं अब इसने तो कर दिया यह बचा है यह वाला जो है यह इसकी donor site कहलाती है क्या कहलाती है इसका नाम hydrazine था तो इस लिगेंट का नाम क्या बन जाएगा hydrazine इस तरह से जम पॉस्टिव चार्ड लिगेंट को देखते हैं तो उनके नाम में कॉन से सब्सक्राइब लगाते हैं अगर आपके पास लिगेंट न्यूट्रल है न्यूट्रल लिगेंट का मां दाएज रिखते हैं बरस कुछ special cases को देखते हैं जैसे eco क्या बोलता है को क्या कार्बो नियू इसी तरह में पैस्टा से एस क्या बन जाएगा शैपाईयो कार्बो नियू थार है Mir क्या बोलता है तो बाकि अगर माद लो बेंजीन है तो बेंजीन ही बोलेंगे आपके अलावा मानद लो कोई और मॉलीक्यूल है इसमें एलक्टरॉन पेर है डोनर एक तम है तो उसके नाम से बोलेंगे यहां पर कुछ स्पेशल नाम हम यूज करते हैं फिर जब हम बात करते हैं नेगेटिवली चार्ज़ लिए नेगेटिवली चार्जट ठीक है ऐसे केस में हम क्या करते हैं लास्ट में ई जो इसके नाम का ई है उसको किस से रिप्लेस कर देते हैं ओ से जो हम नेमिंग करेंगे तब भी अपने काम में आएगा तो तब भी देख लेंगे इसको तो जैसे आपने बोला क्लॉराइड औक्साइड अब ई को हटागे ओ लगा दो तो यह क्या बन जाएगा ऑक्सीडो जैसे आपने बोला सल्फेट एसो फोर टू माइनस यह क्या बन जाएगा सल्फेटो आपने बोला सीन माइनस होता है साइनाइड तो यह क्या बन जाएगा साइनीडो आपने बोला ओ सीन माइन यह होता है साइनेट अब यह क्या बन जाएगा साइनेटो अगर आप एंसी माइनस लिख दो तो यह क्या बन जाएगा आईसो साइनीटो बहुत ही सिंपल है जो इस लिगन का नॉर्मल नाम है उसकी ए को आप किस से रिपलेस करते जाओ वो आपका उस लिगन का नाम बनता जाएगा जैसे सी टू ओ फॉर टू माइनस होता है ओगजलेट इसको हम लोग क्या बोलतेंगे ओगजलेटो कुछ स्पेशल नाम मैं बता दूँ काम में आता है इसको हम बोलते हैं अमीडो कभी-कभी यह काम में आ सकता है एनेच्टो माइनस इसको बोलतेंगे इमीडो क्या बोलतेंगे इमीडो तो इस तरह से आप नेमिंग करते हो ऐसे देखो एक नियूट्रल लिगन होता है एनो उसको हम बोलते हैं नाइ्ट्रो सिल इसके खासियत है कि nitrogen के पास यहाँ पर तीन electron बचते हैं तो यह एक three electron donor है कैसा donor है यह एक साथ तीन electron donate कर सकता है अब अगर आप इस पे plus charge लगा दो तो NO plus बन जाएगा और NO plus के पास कितने electron बचेंगे दो तो यह बाकी सब के तरह normal two electron donor है इसको छोड़कर बाकी सारे के सारे two electron donor है यह कुछ कैसा है three electron donor है अब इसका नाम क्या बन जाएगा नाइट्रो सिल और एम सफिक्स लग जाएगा यह बन जाएगा नाइट्रो सीलियम पहले इसको नाइट्रो सोडियम के नाम से भी हम लोग जाने है बात समझ में आरी तो यह बेसिक आइडिया है अभी हम नेमिंग करेंगे तो आप और clarity आते जाएगी यूज करते जाएगे इनको ऐससे ज़्यादा वो नहीं करना है लेकिन हाँ फर्दर आप डेंटिसिटी के बेसिस पर तो डेंटिसिटी क्या होती है कुछ लोग इसको number of donor sites बूल देते हैं बट उससे भी better है number of coordinate bonds a ligand form simultaneously with central metal atom central metal atom के साथ एक ligand एक साथ जितने bond बनाता है उसी को हम क्या बोलते हैं उसकी डेंटिसिटी अगर दो बनाएगा तो सहम लोग क्या बोलते हैं by dented या फिर कई पर इसे didentity भी बोल देते हैं obviously यहाँ पर आपको कुछ ligands important जो है उनके formulae, symbol उनका charge पता होना चाहिए तो मैं सबसे पहले आता है आपकास oxalator जिसे आप ox2- भी लिखते हो simple c2o4 2- होता है c double bond o o minus c double bond o o minus यहाँ पर आप देखें central metal atom के साथ यह एक साथ दो coordinate bond बनाएगा donor atom यहाँ पर कौन होता है oxygen होता है जब भी जब भी कोई ligand central metal atom साथ एक closed ring form कर रहा है closed ring formation जब बता उस process को हम लोग क्या बोलता है chelation बोलता है और जो ligand होता है उसे हम chelate बोलता है ligand is called chelating ligand जब भी कोई chelate बनेगा तो ring बनेगी और जो number of rings होती है वो किसकी equal होती है उस ligand की denticity minus तो जैसे देखो मैं आपको है पर complex भी बनवाता हूँ चलता हूँ साथ साथ में कई चीज़े बन सीखते हो चलेंगे जैसे आपके पास एक complex है यह FEC2O4 whole thrice 3 minus तो इसका chapter के अंदर आपको oxidation number निकाल लाना चाहिए coordination number निकालना चाहिए दोनों अपने बहुत काम में आता है तो आप देखें oxalate पे charge है minus 2 इसके corresponding आप इसके oxygen state निकाल तो यह plus 3 में आगा X minus 6 equal to minus 3 तो यहाँ इसका oxidation number plus 3 है और यहाँ पर इसका coordination number कितना होगा तो देखो एक oxalate एक साथ 2 bond बना रहा है तो तीन oxalate 6 bond बनाएंगे coordination number क्या होगा 6 coordination number क्या है यह मैं आपको थोड़ देर पहले बता चुका हूँ शुरुआत में यह रहा एक complex में central atom जितने coordinate bond बना रहा है वो ही उसका क्या कहलाता है coordination number कहलाता है अब अगर आप इसकी structure बनाना चाहिए इसका bonding pattern ध्यान दे coordination number 6 जब होता है तो complex की shape कैसी बनती है octahedral hybridization कौन कौन साहब सकता है either sp3 d2 और d2 sp3 नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं भी आगे cover करेंगे जिनको आता है वो सुनते वे चलें तो octahedral shape कैसी होती है octahedral में ऐसा एक square plane बनता है चार bond इस plane में बनेंगे एक bond उपर और एक bond नीचे कभी भी अगर आप by dented ligand को bond बना रहे हैं बना रहे हैं उसका bonding का एक चीज़ पर ध्यान रखें कि बॉंड बनाते टाइम इसके यह जो दो बॉंड होंगे यह हमेशा 90 डिग्री एंगल पर होंगे इस पर होंगे एक by dented ligand के जो दो coordinate bonds हैं वो हमेशा एक दूसरे से 90 डिग्री एंगल पर बनेंगे ऐसा एक बन गया द दूसरा बन गया और तीसरा जो है वह आप यहां बना सकते हो ओ माइनस एक कोडिनेट बॉंड ओ माइनस एक और कोडिनेट बॉंड और यहां पर सी डबल बॉंड ओ सी डबल बॉंड ओ इसे आप देख सकते हैं तीन ligand थे हर एक ने एक रिंग बनाई है टोरल कितने rings बन रह एक और चीज इसका नाम अगर आप देखें सेंटर में से दोनों साइड सेम है इसे हम बोलते हैं एक सिमेट्रिकल बाइडेंटेट लिगेंड के नाम से हम इसे जानते हैं इसी और ligands मिलते जाएंगे अब सिर्फ लिगेंड के नाम देखते हैं इसी तरह उनकी शेप स्ट्रक्चर हम लोग ड्रॉग आर सकते हैं चलिए ऑग्जलेट के अलावा आपके पास और भी बहुत सारे आते हैं जैसे एक होता है इथाइलिन DAIADMINE तो कई लोग structure याद नहीं रख पाते हैं तो सब्सक्राइलोग नाम में ही structure है इथाइलिन इस इथीन इथीन पर दो NIH ग्रॉप जोड़ दो इ तो इथाइलिन DIAMINE क्या हो गयी CH2 CH2 NH2 और N XV2 ये आपका इथाइलिन डायामाइन है एक साथ दो coordinate पॉर्ण क तो यह एक न्यूट्रल लिगेंड है कोई चार्ज नहीं है और माइनस टू चार्ज था परदर ये भी कैसा लिगेंड है एक सिमेट्रिकल बाइडेंटेट्टी कि अधिक है तो इसे मानलो मेरे पास कॉंपलेक्स से सी ओ इन फोल थ्राइस थ्री प्लस इसे मैंने यहां जो स्ट्रक्चर बनाई वह प्रॉपर बॉंडिंग दिखा के बनाई पुझे बार बार यह दिखाने के ज़रूरत नहीं है मैं सेम स्ट्रक्चर ऐसे भी बना सकता हूं कैसे यहां एक दिखा दूँगा यह चार पॉर्ण रहे एक पॉर्ण जान्स धेखांगा ओ एक कोबाल्ट का ऑक्सिडेशन नंबर यहां पर क्लस्ट्री है एक इन इधर ऐसे कर दिया सहूलियत होती दिखाने में सिर्फ इसलिए यूज करते हैं एक इन को इस प्लेन में बिठा दिया लाइक दिस दो कॉर्डिनेट पॉंट और एक इन यहां गया इन दोनों के बीच में दो इन कॉम्फलेक्स को बनाने के तरीका होता है एक और इंपोर्टन जो आपके पास आता है इसका नाम होता है गलाईसीनेटो गलाईसीनेटो घार इसको पर चार्जर तकर दिखा सकते हूं यहीं double bond O O minus यहां पर क्या होगा central metal atom होगा एक तरफ nitrogen donor है एक तरफ oxygen donor है CH2 C double bond O minus आप देख सकते हो यह एक unsymmetrical bidentate ligand है ऐसे ही एक और ligand होता है जिसको हम लोग आप जानते हो प्रिडीन में क्या होता है यह बेंजीन यह प्रिडीन है ऐसी दो बेंजीन rings को आपस में connect कर दो दो प्रिडीन रिंग को यह भी आपके पास एक symmetrical bidentate यह तने important नहीं है और oxalate बहुत important है GLY important है methylene diamond बहुत important है और एक लास्ट जो आप लोगों ने salt analysis के अंदर बढ़ा है इसे हम लोग जानते हैं DMG DMG stands for di-methyl gly oxymato DMG-1 के नाम से हम जानते हैं तो gly oxymato में क्या होता है basically di-methyl है 2CH3 है यहां पर आपके परस क्या होगा carbon होगा like this double bond N O- O- double bond N O-H like this तो यह आपके पास DMG है इसके special क्या है तो यह एक complex उसकी वैसे famous होता है nickel के confirmatory test में काम में आता है निकल के salt में अगर आप DMG add करोगे तो आपको NI DMG whole twice का क्या मिलता है एक rosy red PPG उसके structure में आपको पहले पताए थी देखने में आपको लगे होग यहां पर oxygen donor है बट यहां पर donor atom कौन होता है nitrogen oxygen donor atom नहीं है complex की structure भी कुछ ऐसी बनेगी यह nitrogen इदर coordinate bond बनाएगा यह nitrogen coordinate bond बनाएगा double bond C double bond इदर मिथाइल लगेगा इदर मिथाइल लगेगा जितनी बार आपके सामने आए आपको इसकी structure draw करनी चाहिए उसी से आप ज्यादा better सीखोगे तो यहां पर ऐसे N होगा coordinate bond बनाएगा double bond C similarly HO minus ही है इसका N आएगा यहां पर double bond C coordinate bond बनाएगा इदर CH3 और इदर CH3 और इदर CH3 यह आपका एक rosy red PPT फॉर्म करता है यह आप अच्छे से याद भी होना चाहिए और यह आपके प्रिडल यह सब ही काम में आ सकते हैं अब देखें ट्राइडेंटेट ट्रेक्राइडेंटेट वैसे इतने काम आते नहिंए बढ़ फिर मैं आपको प्राइडेंटेट लिगेंट से मिलवादूं है इसमें डायन आती है इसमें यह है शीताइलीन ट्राई अमाइन प्यार से डाइन बुलाते हैं और मैं इसको डाएन बुलाता हूं ठीक है आप देखनां इबसक्र बुलाब लाना है इसमें यह दोह सी एज़ीं ग्रूप हो गए एक चीह टू सी एक और चीह टू-चीह टू-बी पर एक एनेचे लेब बाता है दोनौं से इन करता है नंबर ऑफ रिंग तो आप यह से निकाल सकते हैं तो यह कितने रिंग्स बनाएगा तीन माइनस एक यह दो रिंग्स फॉर्म करेगा ऐसे टेटरेंटेंट होता है यह याद रखना है एक और लिगेंड जो कि खुद कैसा है है हेग्जा डेंटेट है इसकी एफ ओर माइनस डाट इस इथाइलीन डाइमाइन टेट्रा एसेटेट नाम तो आपने सुनाई होगा चार्ज पता होना बहुत जरूरी है तो यह पर वह इथाइलीन है च्छ तू इसके साथ डाइमाइन यानि नहीं पर एच को रिप्लेस कर दो एसेटेट ग्रूप से तो सी डबल बॉंड ओ ओ माइनस यह दो सिमिरली एन च्छ टू सी डबल बॉंड ओ माइनस तो टेट्रा एसेटेट यह ओवरॉल आपका इडी टी ए मॉलिक्यूल होता है चली बहुत यह बढ़िया तो डेंटिस्टी के साब से आपको लिगेंट्स का पता होना चाहिए इसके ब क्या बुलता है एं एंबी डेंटिट लिगेंट्स एंबी डेंटिट लिगेंट्स क्या रहता है इन में इसके निमें टू डोनर आटम्स वट यूज़ अली वन आटम या वन डोनर आट टाइम होते दो हैं लेकिन किसी एक को ही यूज़ कर पाते हैं जैसे आपके सिंपल सा एक्जाम्पल है cn- यह होगया cyanide cyanide जब दिखने हैं तो donor कौन है carbon और वहीं लिखें nc- isocyanide जब हम isocyanide लिख रहे हैं तो donor कौन है nitrogen साइनीडो और isocyanide as a ligand इनका नाम लिखा जाएगा ऐसे आपके पास देखें एक होता है NO2- जब NO2- लिखा है तो nitrogen donor है तो पहले इसका नाम लिखा जाता था nitrito-n ये पहले लिखा करते हैं previously अब तो क्या है आप simple क्या लिखते हो nitro अब इसमें आप n-n नहीं लगाते हैं कभी के बेन लिखा हो आपको मिल सकता है फिर इसी से मिलता उलता होता है सेम इसी का उल्टा o no o no minus यहाँ donor कौन है लिखने के तरीके से बता है कभी o no लिखा हो है मतलब oxygen donor है no2 लिखा हो मतलब nitrogen donor है तो जब o no है तो पहले इसको बोला करते थे nitrito o दोनों का नाम सेम रखते थे o और n से बताते थे अब बिल्कुल अलग कर दिया है बोला आप no2 minus को नाइट्रो बोलो इसको नाइट्रीटो बोल दो अपने आप ही differentiate हो गए है नाइट्रीटो लिखावा है मतलब oxygen donor है और नाइट्रो लिखावा है मतलब nitrogen donor है ऐसे ही देखें आपके सोता है एस सी एन माइनस यहाँ पर sulfur donor है इसे हम लोग क्या बोलते है थायो साइनेट और n सी एस माइनस लिख दें तो यहाँ पर nitrogen donor है इसे हम लोग क्या बोलेंगे आईसो थायो साइनेट ओ लगा दो साइनेटो समाजी में आ रहा है नहीं रभी MB-dented और Flexi-dented अलग होता है यह होगे MB-dented लिखेंट फिर इसके बाद एक और केटिगरी आती है special केटिगरी जोने हम बोलते है Flexi-dented लिखेंट Flexi-dented लिखेंट मतलब जो जरुद के साबसे अपने behavior change कर सकते है अपने density को change कर सकते है Flexi-dented लिखेंट change their denticity on requirement जरुद के इसाब से यह अपनी denticity को बदल सकते है इसकी condition होती है अगर आपको identify करना है किसी भी लिखेंट को अगर Flexi-dented लिखेंट लिखेंट तरह काम करना है लिखेंट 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 लिख करता है flexi rented ligand की तरह तो इसमें आपको इसमें एक्जाम्पल दो सबसे बड़ी एक्जाम्पल होता है co3 2- आपको कभी 4 option लिए चेक करना हो आप यह चेक करो कौन सा 4-member drink बना सकता है जो 4-member ring बनाएगा वही flexi rented की तरह काम कर सकता है तो देखो यह c double bond O यह है O- यह O- बीच में central matter atom आएगा और देखो यह 4-member ring बनाएगा तो जरुत पढ़ने पर यह by identity की तरह भी काम कर सकता है जरुत पढ़ने पर यह monodentity की तरह भी काम कर सकता है अभी आप यह आप सेट नहीं करोगे यह आपको complex compound में देखेगा जिसे मैं आपसे बोलू कि मेरे पास cobalt है तो co nx3 hole 5 co3cl यह complex है तो अभी आप सीखोगे आगे कि जब लिखेंगे भी हम जब cobalt plus 3 में है थोड़े दिरे में बताने वाला हूं तो इसका coordination number हमेशा कितना आता है 6 तो देखो 5 तो इसने भर दी है इसका मतलब यहां carbonate को किसकी तरह काम करना पड़ेगा monodentate ligand की तरह इसकी ज़रूद यह है यहां लेकिन वहीं अगर आपके पास compound यह बन जाए कौन सा co nx3 hole 4 co3cl अभी cobalt यहां plus 3 में है coordination number कितना आना चाहिए 6 अब देखो 4 यह भर रहा है यह अंदर है ना छे पूरा करने के लिए इसकी किसकी तरह काम करना पड़ेगा इसका नीचर है इमर्जेंसी में कितरह काम कर लेगा मना नॉर्मली किसकी तरह काम करेगा कोडिनेशन कितने दिन में हो जाएगा यह ना एक कोशिश तो करते हैं दो दिन में हो जाए इनको सीखने के बाद यह अगली चीज़ हमको बात करनी है वो होते हैं कोडिनेशन नंबर क्या होता है बताई चुका हो कोडिनेशन नंबर क्या है कोडिनेशन नंबर इस सिंपल नंबर ओफ कोडिनेट बॉंट्स formed by central metal atom in a complex तो एक complex में central atom में जितने कोडिनेशन नंबर बनाया है उनसी कोडिनेशन नंबर बोलते हैं कुछ चोड़ी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है plus 3 ions of 3D series का कोडिनेशन नंबर हमेशा क्या होता है 6 सोचने का है नहीं है iron plus 3 है CH3 CO minus B हो सकता है हो सकता है रवी बढ़ उसमाना steric endurance ज्यादा है methyl group है इसलिए होगा नहीं होतो सकता है तो CO plus 3 हो गया CR plus 3 हो गया कोई भी plus 3 ion हो 3D series का उनस सबका कॉडिनेशन नंबर क्या होगा plus 6 plus 2 वाले का 6 हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है अगर आपके पास copper plus 1 है silver plus 1 है इन सबका कॉडिनेशन नंबर हमेशा कितना होता है 2 AU plus ठीक है इसलिए चीज पी टी प्लस 2 पी डी प्लस 2 इनका कॉडिनेशन नंबर हमेशा 4 होता है और इनका जो complex बनता है वो हमेशा कैसा बनता है square plane है यह हम आगे cover कर लेंगे आप लोगों ने एक बार पढ़ा हुआ है इसलिए नाम यूज़ करना हो सिदा सिदा पी टी प्लस 2 पी डी प्लस 2 फिट्स है इनका जो भी complex बनेगा वो हमेशा कैसा होगा square plane है अगर पी टी और पी डी प्लस 4 में है इनका coordination number हमेशा कितना होगा six और coordination number 6 में complex हमेशा कैसा बनता है October coordination number 4 में 2 option होते है tetardie square planar coordination number 2 में complex हमेशा कैसा बनेगा coordination number से आप complex की geometric idea लगा सकते हो अप coordination number देख सकते हो उसकी oxygen state का idea लगा यह चीज आप छोटी सी है यह आप लोगों को ध्यान रखनी चाहिए about coordination चले यह सब सीखने के बाद अब हम चल सकते हैं आगे पहले तो हम एक चीज सीख लें इसे हम जानते हैं by the name of effective atomic number क्या बुलते हैं effective atomic number EAN के नाम से हम इसे जानते हैं तो देखो effective atomic number क्या है अगर मैं आपसे simple words में बात करूँ total number of electrons with या of central metal atom या central metal ion जो भी आप बोलते हों after formation of complex simple word में तो मैं ऐसे बोलता हूं net लेना देना complex बनाने के लिए कितने electron आये कितने electron गये उसका हिसाब कर लो वही क्या कहला था उसका effective atomic number जिसे मैंने आपको सामने complex लिखा था K4 FECN whole 6 द्यान से समझें आप यहाँ पर सबसे लिए तो iron का oxidation number निकालो तो वह आपको plus 2 दिखाई देगा दिख रहा है अब iron का खुद का atomic number कितना होता है 26 26 electron तो iron के पास थे लेकिन इस compound को बनाने में iron के उपर कितना चार दिया गया plus 2 तो उसके 2 electron चले गए होगी लेकिन इसी compound को बनाने में 6 cyanide iron के पास आए 1 cyanide ने 1 coordinate bond बनाया यानि 2 electron iron को दिये वदाव 6 ने कितने electron दिये होंगे 2 into 6 यानि 12 26 और 10 36 ये इसका आचुका है effective atomic number अगर आप ध्यान दें iron का atomic number 26 है और जो अगली noble gas है iron के बाद वाली हीना नीना और करीना की xerox ये 2 ये 10 ये 18 ये 36 ये 54 जरॉक्स रानी ये आएगी 82 पर है अगरी noble gas के बराबर आ जाएगा वो relatively क्या होती है ज्यादा से अभी पढ़ेंगे उसको आपको idea दे रहा हूं हाँ वो carbonate के लिए valid होते है इसलिए आगे पढ़ेंगे आगे पढ़ेंगे आपको आइडिया दे रहा है आपको ऐसी देखें आपके पास जैसे ये complex है c o c 2 o 4 whole 23 minus मुझे इसमें cobalt का e a n निकालना है तो बहुत simple है oxalate पे charge होता है minus 2 minus 6 minus 3 into 2 is minus 6 इदर आगे बनेगा plus 6 cobalt यहां plus 3 में है तो cobalt अगर यहां plus 3 में है इसका e a n निकालो तो cobalt का खुद का atomic number 27 minus 3 electron lose कर दिए plus अब यहां एक oxalate 2 bond मनाता है 3 oxalate फिर से 6 bond मनाएंगे 6 bond में electron कितने आएंगे 12 इसका e n भी कितना आगिया है 36 तो सबसे पहले तो आपको अलग-अलग complexes के अंदर क्या calculate करना आना चाहिए effective atomic number calculate करना आना चाहिए ते वर मैं देख लेता हूँ मुझे कोई question मिल जाए पी वाई क्यू वाला इसमें होगा तो सही इसलिए पीपीटी नहीं है इसलिए जा चलो मैं ऐसे लिख देता है आम मुझे बता दो बताओ के थ्री सी यू सी एन होल फूर कॉपर का इन बताओ इसमें कितना गया तो देखी एन के ओपर कभी question पूछा ही नहीं गया है हो सकता है पूछ भी ले ना भी पूछे फिर भी आपको एन एक बार calculate करना दो आने चाहिए तो अभी तो मुझे समें कोई question नहीं दिख रहा है बहुत बारी कर से ढूंडेंगे तो शायद जाके मिल जाए इतना आपने बस टेम नहीं है ठीक है तो देखें एन का एक formula भी बनता है अगर आप formula बनाना चाहो एन तो जितने भी formula लवर से उनके लिए आई है यह क्या है उसका atomic number z minus यह क्या है उसका oxidation number plus 2 into coordination तो अगर आपको normal हिसाब करना पसंद नहीं है तो आप यह formula लगा सकते हो EAN is equals to Z minus oxidation number plus 2 into coordination number देखें एक बार formula से भी कर लेते हैं इसका EN तो copper का खुद का atomic number होता है 29 minus यहाँ पर निकालो इसका oxidation state आपको plus 1 दिखाई देगा minus oxidation number plus 2 into यहाँ इसका coordination number है 4 29 plus 7 is 36 जरूर नहीं है हर बार 36 ही आए आ रहा है ठीक है effective number आपने सीख लिया तो इसका application क्या है EN हम इसलिए सीख रहे हैं ताकि हम एक rule follow करता है इसे मुलते हैं Sidvix EAN rule यह उसने observation से बनाया है This one is applicable for metal carbonyls only जहाँ पर CO group ligand की तरह काम करता है उसके लिए applicable है इसके इसाब से की carbonyls having EAN is equals to next noble gas are relatively more stable तो अगर आपको carbonyls की stability check करनी है metal carbonyls की तो metal carbonyls की case में वो carbonyl जादा stable होगा जब उसका EAN अगली noble gas के बराबर होगा जैसे मैं आप से गोल हूँ एक मेरे पास लेगे हैं एक मेरे पास लेगे हैं वी अटॉमिक नमबर खुद का 23 है carbonyl neutral legend है तो इन सब के उपर इनका oxidation state 0 है कोई legend को electron दिया नहीं लेकिन 6 CO ने 2 electron दिये है इसका EAN आगया 35 अगर आप इसमें देखो EAN तो 25 प्लस 2 इंटू 5 इसका EAN है 35 और similarly Fe 26 प्लस 2 इंटू 5 इसका EAN है 36 इन तीनों में सब स्चादा stable कौन है इन दोनों में कौन है वो हम अलग तरीके से देखते हैं एक काम करो इसको MNCO6 कर लो MNCO6 करते ही इसका EAN कहां पहुंच जाएगा 2 इंटू 6 यह पहुंच जाएगा 37 तो मैं कुछ सिखाना चाहता हूँ इसके में लिखा हूँ तो देखो यह तो 36 पर है यह बैठा हुआ है यह स्टेवल है अब अभी ने कुछ पूछा है अगर यह इन विल्यू इन गैस से कम जादा हो तो यह रहा कोई को सिखा रहा हूँ अब आप देखो यह 35 है तो बताओ नेक्स्ट नोबल गैस के लिए क्या करेगा विल गेन वन इलेक्ट्रॉन टू अटेन नोबल गैस इए अन तो इस तरह से यह वी सी यो होल 6 एक एलेक्ट्रॉन गेन करके क्या बना लेगा वी सी यो होल 6 माइनस पहले चीज़ क्या मैटल का नेगेटिव ऑक्सिदिशन नमबर हो सकता है हाँ मैटल का अग्सिदिशन नमबर भी हो सकता है जैसा यहाँ पर आप देखोगे वेरेडियम का ऑक्सिदिशन नमबर माइनस वन है क्योंकि electron gain कर रहा है तो बताओ itself क्या हो रहा होगा अगर यह itself reduce हो रहा है तो बताओ किसकी तरह काम करेगा एक oxidizing agent बात समझ में आ रही हूँ similar देखें आप यह इसके पास इसके पास 37 electron है बताओ यह क्या करेगा will lose one electron to attain what noble gas EAN तो देखो आपके पास है mn co whole 6 यह अब एक electron lose करके mn co6 plus plus electron बनाएगा बताओ खुद यहाँ पर क्या हुआ है oxidized बताओ किसकी तरह काम करेगा एक reducing agent की तरह काम करेगा या फिर reducing agent की तरह काम करेगा आपको उसका EAN निकालना है ध्यान रखना यह rule आप सिर्फ और सिर्फ कार्बनिल्स पर ही लगाओगे किसी और पर मत लगाना वरना आपका game हो जाएगा कार्बनिल्स पर लगा सकते हो अगर किसी कार्बनिल्स के पास EN से कम electron है तो electron gain करके अपना EN पूरा करेगा उस case में वो खुद reduce होगा और सामने आले को oxidize करेगा अगर उसका EN जादा है तो electron lose करेगा खुद oxidize होगा और सामने आले को क्या करेगा और सेंब बोल दिया ना ठीक है समझ गया न यहीं रूल होता है और यह इसका क्या है सिंपल सा एप्लिकेशन है चलिए इन रूल देख लिया लिगेंट्स वगरा देख लिए और नाम लिखना सीख लेते हैं नॉमेंक्लेचर नॉमेंक्लेचर बहुत ही आसान है इसके कोई चोटे चोटे रूल्स होता है और मैं कोई रूल नहीं लिखाऊंगा चीज़ा नाम लिखना को रूपर रूल्स अपने आप सीखते जाओगे तो मेरे पास यह कंपाउंड है के फोर एफ ए सी एन फोल सिक्स एक है तुमक्लेचर रूल्स रटने की ज़रूतनी बहुत सिंपल होता है जिसे आप लिखो एने सीएल एने सीएल में एने प्लस केटायन सीलनस इसका नाम क्या लिखते हैं हम लोग क्वेज क्लोरीट क्लोरेट कभी हमने इसको क्लोरीट तो स्पहन की ओ लुए और नाम लिखो और बाद बहुँ नाम लिक्षो एन popular कौन है सोडिया में सॉडियू करेंगे 1 बहले क्कार नाम लिखेंगे बाद में रिखेंग एक चीज दिए जो लोग लिखना चाहे है रूल साथ लिख सकते हैं कि name of cation is written first followed by name of anion अभी इस complex में cation simple है और anion complex है जब आप नाम लिख रहे हो cation या anion का इसका charge use करने के ज़रूद नहीं है यह सिर्फ charge को balance करने के लिए होता है इसका मतलब यह है कि भाईस आप देखो potassium पे plus 1 charge होता है तो plus 4 को balance इसके minus 4 या दे क्रस क्रॉस रूम यहां सिर्फ formula बन गया k4 efficiency वैसे भी कभी आपने जब mgcl2 लिखा है तो क्या आपने कभी इसको magnesium dichloride बुला है तो जब के टैनान सिर्फ अपना charge balance कर रहे हो उनका नंबर लिखने की ज़रूद नहीं है मैं कहना चाहता हूं कि हमें यहां tetra potassium लिख सकते हैं potassium लिख सकते हैं नाम लिखते डाइम किसी तरह का कोई space नहीं देते हैं एक बार आपने केटायन का नाम लिख लिख लिए उसका ligand anion पर चलो तो यहां पर anion complex है तो complex anion में फिर हम नाम लिखते हैं ligands का किसका लिखते हैं ligands का नाम alphabetical order में लिखा जाता है अगर एक से ज़्यादा type के ligand हो यह नहीं तो एक homoleptic complex है सारे ligand एक टाइप के हैं तो जितने ligands हैं उनका number लिखा जाएगा तो छे के लिए यूज करते हैं hexa cyanido क्योंकि cyanide है अब क्योंकि यहां पर anion जो है complex है तो जब भी किसी complex में anion part complex होगा उसके नाम के आगे 8 लगाते हैं तो देखें कुछ metals में भी आते जाएंगे fe fe अगर cation में हो cationic part complex हो तब तो उसे iron बोलते हैं लेकिन fe अगर anionic में आ जाए पार्ट में तो उसे fair rate बोलते हैं क्या बोलते हैं ऐसे mercury तो mercury बोलते हैं के टायन में तो mercury और anion में तो mercury लेड अगर के टायन में है तो उसको lead बोलेंगे और anion में तो उसको plumbate बोलते हैं क्या बूलते हैं नाम अपने को धीरद्रे आजें को दिक्कत नहीं है देखो पूरा नाम क्या बना potassium hexacynidoparate और ब्रैकेट में इसका oxidation नमर लिखता है रोमन नुमेरल में तो यहां बेसिक सा फंड़ा होता है तो आओ नाम लिखता है तो पहले भी यही कटेगरिया रख रहा हूं जिनके अंदर anion complex अब k3 fe cn hole 6 बन गया तो यहां देखो iron plus 3 में है यहां iron plus 2 में था इसी निये इसका common name भी होता है जो आपने salt analysis के अंदर भी use किया था इसको simple words में क्या बूलेता है potassium क्योंकि iron plus 2 में है ferrous तो ferocyanide याद करो use किया था मैंने word यहां देखो iron plus 3 में है तो इसका common नाम क्या बोल सकते ह potassium ferricyanide ferric क्यों? ferric से ferric उठाया है, fe plus 3 में ferric बोला जाएगा, fe plus 2 में ferrous बोला जाएगा, ferro और ferric, हाँ, आई यू पे इसी नाम लिखना है तो लिखो start करो potassium क्या बोलेंगे बताओ, hexa cyanido ferrit ऐसे देखो, मानलो मैं आप से बोलता हूँ कि मेरे पास है na3 co, c2o4 whole thrice, यहाँ पर भी cation simple है, anion complex है अभी देखो, कुछ ligands आसे होते हैं, जिनके नाम में पहले से by, die, try आ जाता है oxalate में तो नहीं है, बट oxalate की iupac name में die, oxalate, die carboxy आता है अपर ध्यान रखना, जहाँ भी कहीं oxalate होगा, तो 2 के लिए bis, 3 के लिए trice, 4 के लिए tetragas, 5 के लिए pentagas यूज करता है, तो यहाँ कितने oxalate है, 3, उसका नाम कैसे लिखेंगे, sodium ठीक है, अब try बोलते, लिखें लिए trice, फिर अंदर लिखेंगे oxalato फिर cobaltate क्योंकि anionic part है, तो cobaltate और उसका oxalation number, आप निकाल लो, यह minus 2 होता है, यह आजाएगा, sodium hexanitrofobaltate कहां दिख गया भाई आपको, यह तो oxalato है, c2o4, है ना, जैसे मैं आपके सामने, अभी इसमें तो आएगा नहीं, नीट्रल होला, तो आगे आएगा, उसमें देख लेंगे, तो यह वहाले case है, जहाँ पर आपका anion complex, जब भी anion complex होगा, और even anion अकेला भी होगा, मैं आसान लिखतू हूँ यह, cocl2, br2, i2, 3-, तो दो क्लूरीन है, दो ग्रोमीन है, दो आयोडीन है, कुछ और भी हो सकता है, मानलो चलो थोड़ा और change कर लेते हैं, cl2 ले लिया, 2 no2 ले लो, और 2 cyanide भी ले लो, और total 3-, तो पहले oxygen बर निकालो, देखो, माइनस 2, माइनस 2, cyanide भी माइनस 2 में होता है, मैं लिख दिया है, लिखना ने चाहिए, यह माइनस है, माइनस 6 हिदर आगे बनेगा, प्लस 6, कोबाल्ट है, प्लस 3, अब यह सिर्फ एक complex NIN है, complex NIN आते ही क्या लगाना है, 8, क्या लगाना है, 8, लिखो नाम, अब तीन अलग तरह के लिखेंड है, तो आप इन्हें alphabetical order में अरेंज करें, लिखेंगे, क्लोरीडो, नाइट्रो, साइनीडो, C और C, रहें आ गया, वह यह आयोपे से लागा, नेक्स लेटर पर जब कर जाओ, C, H, C, Y, तो सबसे पहले C और N में C लिखा जाएगा, और C, H और C, Y में C, H लिखा जाएगा, तो नाम लिखो क्या, डाइट्रो, क्या लिखेंगे, फिर क्या लिखेंगे, डाइट्रो, कोबाल्टेट, कौन सा, थर्ड, कितना भी लिख सकते हो, चाओ तो थर्ड आयन भी बुल, इस तरह से आपको जो अलगले लिखेंट हो, उनको अलफा बैटिकल ओडर के अंदर भी आपको अरेंज करना आना जाएगा, फिर आपके पास केश हो सकता है, जब क्याटायन कॉम्फलेक्स हो, कॉम्फलेक्स केटायन, प्लस, सिंपल एनायन, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई एट वेट लगाने की दुरूद नहीं है, नॉर्मल नाम लिखते हो, जैसे यह है, सी ओ, एन एक्स थ्री, होल फोर, सी एल टू सी एल, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखें, आपके पास केटायन कॉम्फलेक्स है, सिंपल एनायन, नाम तो पहले किसका लिखा जाता है, केटायन, तो यह पहले केटायन का नाम लिखो, तो अमाइन और क्लोरिडो, तो कहाँ से सुरू करेंगे, टेट्रा अमाइन, ठीक है, अब आप यहाँ ध्यान दे, इंग्लिश में हम क्या करते हैं, दो वोवल्स जब आ जाते हैं, उनको कलब करके एक कर देते हैं, है ना, वो काम यहाँ नहीं करना है, दो वोवल्स हैं, तो दो वोवल्स लिखो, अमाइन के नाम म चिह लेंगता डबल में ना जहां है वहीं सही आगर दोवल रहा हैं दोनों को मिलाकर आप मिलकिल सेम आपकनर करोला तो नहीं से लिघ रहे हैं तो तेटर intellect न खा любим दो, कोबाल्ट, थर्ड, यह कतायन का नाम हो गया और अनायन तो ख्लोराइड बन गया, जैसे, मैं आपको साम लिखता हूं, यह कॉम्पलेक्स, CO, NH3 whole twice, EN whole twice, SO4, आजी, नाम लिको. आपको सकाए। बदाओ नाओ बदाओ नाओ बदाओ नाओ इक क्या है डाओ यमाईन बेरी गुड गलत हो गया है इसके नाम में पहले से डाइ है ना इसके नाम में पहले से डाइ ट्राइ टेट्रा हो आप लोग बिस यूज़ करते हो तो यह बनेगा बिस फिर नाम लिखोगे इथाइलीन डाइ अमाईन जल्दबाजी बिल्कुल नाम अचाहें कोबाल्ट का उक्सिस नंबर बताओ क्योंकि यह नाएन नहीं है तो सिंपल कोबाल्ट सेकेंड बोलूँगा और लास्ट में लिख दूँगा सल्ट्रेट आराम से देखें चली इसका नाम लिखके बता है मैं इसका नाम नहीं लिखना था तो यसे उठा उड़ा की लिख रहा हूं रेंडम नाम लिखते हैं उसी से आप सीखोगे प्रेक्टिस करो सिर्फ हाँ जी नाम बताएं सी यू इन एच्टो होल फाइस एक है सी यू इन होल ट्वाइस सी एल टू तो यह कोई एक न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है इसमें केटैन अनन है नहीं अंदर ही है सब्कों नाम बताएं दोनों का यू तो है लुट झाल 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 बताओ टेट्रा एक्क्वा इथाईलीन डाइमाइन वेरी गुड कॉपर सेकंड सल्फेट रही है यह बताओ डाइक्लोरो ने डाइक्लोरीडो प्रिफर्ड क्लोरीडो लिखेंगे बिस इथाईलीन दस क्या हुआ आपको नाम लिखने को दिया था मैंने तो जब बिस लिखो न तो ब्रैकेट लगा लिया करो डाइमाइन आगे कॉपर सेकंड बस खताओ ना एट ना आयन कुछ न लिखने है समझ में आ रहा है आव और प्रैक्टिस करते हैं कुछ और कंपाउंड उठाते हैं इसका नाम लिख के बताएं तो … हम जब को च्रैस लिख रहाओ इसका को लिख परकाशות कि खंगों दॉद सबस्धिंग कि खंगुट जब जुट है? कि खंगुट है? जो है यह लिखा आपको दिमार लगाने कि अापको जो सहुआ हुआ है झालığ कि ले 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 लेगा कारिया लेता बप्राइब अप्राइब हरे ले लेगा नजया विए हरे लेगा कि आए हूब गाल जा सुछा अभादत जड़ मेंगा लेगा लेगा कि दिए देगा है झाल झाल को हाँ वह बसेन के नाम लिख दो कितने ही बहुत हैं यह काम आते मं दोड़up करगल are you झाल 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 गलत है अच्छा बैसे बोल रो आँ चलो ठीक है बोल से आईरन वेर्ट में उसकर करो जो पहले लिखा है वो केटायन जो बाद में लिखा है बनायन क्रॉस मैंटिप्लाय करो तो यह एफी टू प्लस इसको मैंटिप्लाय करो यह टू माइनस तो यह अभी इसमें दिक्कत यह है कि वन इस्टू वन में लेकर चल दो ना आप अंदर अलायन प्लस पूर में चला जाएगा जो की पॉसिबल नहीं है इसमें इसको पहले बताना पड़ेगा तो इसमें दिक्कत क्या है कि अगर मैं क्रॉस में दोनों का चार्ज सेम है तो अगर मैं प्लस टू माइनस टू चार्ज लेता हूं तो दिक्कत है क्या अंदर अलायन प्लस फूर में चला जाएगा ने प्लस फूर में नहीं हो सकता या तो यह प्लस ट्री में और यह माइनस ट्री में हो अब अगर यह प्लस ट्री हुआ तो 3 टू जा 6 प्लस 6 का चार्ज और 3 टू जा माइनस 6 का जाए माइनस एक साथ एरन जीरो स्टेट में चला जाएगा वह भी पॉसिबिलिटी क्या है कि ये पूरा का पूरा हो गया प्लस फोर इसको बैलेंस के लिए स्क्यूप पर चार्ज कितना आएगा माइनस कितना आएगा ठीक है तो यहां थोड़ा आपको देखना पड़ेगा इस पर आगा ना 4-1 पर 1-1-4 इसको चाहिए प्लस-4 प्लस-4 में चला जाए गया यह कंपाउंड ही गलत लिखा हुआ है इसमें क्या पॉसिबल पूछा है इसमें तो फॉर्म्मला एक सिंट रूख गलत लिख दिया है और इसको चेंज कर लेते हैं इसको आप यह बना लो क का दोड़ो के टाना आए फिर के दोनों का नाम इसकर पर कडाइश आइरन तो यह समें लिख सकते हैं के एफी के टू फ ले ले आ है एफी सीन होड्स कित फिन ते के अपिन ले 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 लिख लेए ब्स ये बना लो उसको के एफी एफी सीन होट सकते बट उसमें मुझे बताना पड़ेगा क्या है ठीक है तो हम बताएटा हूँ ये वाला आरेन प्लस थ्री में है ये बताना पड़ेगा दो आरेन ना कुछ भी हो सकता दोनों को आक्सिन ये प्लस थ्री माइनस यह प्लस थ्री प्लस थ्री प्लस फान होता है इस पर प्लस फूट नाम आप कैसे लिखोगे पटाशियम पटाशियम का पी होता है आरन का आई होता है तो पहले आरन को लिख लो आरन अब यहां ऑक्सिन स्टेट बता सकते हैं उसकी कि आरन सेकिंड वाला है पटाशियम की बताने की ज़रूरत नहीं है पिर अंदर क्या है हेक्जा साइनीडो फेरेट थर्ड क्यूंकि एनायन कैसा है कॉम्प्लेक्स है तो बाहर दो केटाएन है तो दोनों केटाएन का नाम लिख दिया अल्फबेटिक राटोर पर दिक्कत नहीं है यहां देखो यह साइनीडो और यह आईसो साइनीडो सी और क्या नाम लिखेंगे बताओ अचा एनायन है दिखे रहा हेँ अपको एट आयाजेगा तो फिर आ इसो साइनीडो फिर कोबाल्टेट और और Exp Shirasis नंबर आ यह भी माइनस बन में है यह भी माइनस में निकाल दो ओव्लस तो नो समझमें आ रहा Salन की फेर माइनायन अ क्वरक यहां देखो यह neutral यह minus 1 minus 3 को बले से लिए plus 3 में आ जाएगा पुरा complex neutral है नाम लिखो amine, nitro, amine पहले आएगा तो tri amine डबल M लिखेंगे ammonia है फिर tri nitro cobalt third इसका नाम खतम है ऐसे यहां देखो aqua और क्लोरीडो को aqua आएगा तो tri aqua tri chlorido rudium oxygen state निकाल दो यह जहीं में से पुछाओ question है नाम पताओ इसका very good देखे amine, klorido, यह methyl amine यह पहले आएगा तो यह बनेगा di amine फिर klorido c पहले आएगा फिर methyl amine अब देखो यह neutral यह minus one यह neutral यह minus one तो इसके उपर चार जा गया प्लस तो फिर लिखेंगे प्लेटीनम कि उसका oxidation नंबर सेकेंड और क्लोराइट तो बहुत ही सिंपल होता है जो हम आपको डीटेल में पढ़ाते हैं तो और भी अब हम चलते हैं बॉंडिंग के उपर तो बॉंडिंग के उपर बॉंडिंग इन कॉर्डिनेशन कंपॉंट्स अब जो पहली थियरी आती है वह आती है वर्नर्स कॉर्डिनेशन तो वर्नर सबसे पहला था जिसने बॉंडिंग के उपर काम किया था कॉर्डिंग कंपॉंट्स ने एक्स्प्लेन करने की कोशिश की थी और इसने एक रफ आइडिया दिया था इंपॉर्टन्ट है काम में आती है आज आप जो भी सीख पा रहे हो आज आप यह बोल पा रहे हो कि इस कंपॉंड के अंदर जब यह तूटेगा यह आजट रहेगा और सल्फेट आइन किसने वर्न वर्न ने वह बेस क्रियेट किया आप कंपाउंड को ऐसे लिख पाओ वर्नर ने क्या कहा अब हम नहीं तरीके से पढ़ेंगे एक से ध्यान रखना कि देरवर कि नो पॉजिटिवली चार्ज लिगेंट्स अट दे टाइम और वर्नर उस ताइम तक पॉजिटिवली चार्ज लिगेंट्स की डिस्कवरी नहीं है लोग जानते हैं तो वर्नर सरफ नेगेटिव और न्यूट्रल लिगेंट्स से डील करता है यह कैसे करता है दी उसको समझने कोशिश करते हैं आप लोग शीक्वराइस और देखें वर्नर ने कहा कि किसी कॉंपलेक्स कंपाॉंड में दो तरह की वेलंसी होती एक होती यह प्राइमरी वेलंसी और दूसरी कौंसी होती है secondary valence तो दिमाग ना लगाएं जितना बता रहा हूं उतना सुनें बहुत असान है primary valence basically क्या होता है उसका oxidation number होता है क्या होता है oxidation number को represent करता है और यह जो है यह ionizable valence होती है this one is satisfied by negative ligates तो जो आपके negative charge ligands है वो primary valence को satisfy करता है जो दूसरी valence को ते secondary valence वो complex के coordination number को दिखाती है क्यों दिखाती है coordination number यह जो है यह आपकी non-ionizable valence है और can be satisfied by both neutral and negative ligands तो neutral ligands या फिर negatively charged ligands दोनों ही इस valence को satisfy कर सकते है तो जैसे मैं आप से बोलूँ यह compound है CRH2O whole 6 इसको लिखने का एक तरीका यह होता है तो देखा हम modern theory वर्णा 3 क्लब कर देंगे CRCN3.6 H2O ठीक है modern theory के theory क्या है जो अपनने भी तक सीखा कि अगर आपके पास 3D series का प्लस 3 केटायन है कौन सा है प्लस 3 तो उसका coordination number रमेशा कितना होगा 6 तो वो chromium यह प्लस 3 दिख रहा है तो तो chromium प्लस 3 है तो उसका coordination number कितना होना चाहिए 6 यह अपना आज का बंडा है burner के time पी नहीं था हम तो आज बना लिया अब इसमें burner को चक्का हो तो burner क्या बोलता है कि coordination number को कौन सेटिस्फाई कर सकता है neutral और negative दोनों लेकिन oxidation number को कौन सेटिस्फाई कर सकता है सर्फ negative तो यहां बताओ negatively charge ligand कितने है 3 खेर इसमें और possibilities भी है अभी इसका मैं formula ऐसे लिख रहा हूँ कि CR H2O whole 6 CL क्या लिख रहा हूँ CR H2O whole 6 अगर यह compound ऐसे लिखा हुआ है तो बताओ इसका coordination number कितना 6 तो बताओ इसकी secondary valency भी कितनी हो गई 6 हो गई समझ में आ रहा बताओ इसकी primary valency कितनी है जो इसका oxidation number कितना है 3 तो वो इसकी primary valency आ लिख इसका case के अंदर secondary valency satisfied by H2O है अब बताओ primary valency satisfied by क्या है CL minus अब जरू नहीं यह complex ऐसा ही रहा है complex का type change हो सकता है जिसे आप देखो मैं complex लिख दूँ ऐसे C-R-H2O whole file C-L C-L फिर से देखें ध्यान से बताओ secondary valency कितनी भहिया coordination number 5 और 6 बताओ primary valency कितनी भहिया 3 oxidation number निकाल लो chromium plus 3 नहीं है लेकिन अब अब यहाँ पर क्या है यह चीज है secondary valency satisfied by 5 H2O and 1 chlorine यह satisfied by 3 chlorine 3 Cl- तो यहाँ पर क्या हो रहा है 1 Cl- iron showing dual behavior it is satisfying both primary and secondary valency तो किसी किसी complex में एक आयन दो काम कर सकता है वो primary को भी satisfy कर सकता है और secondary को भी satisfy कर सकता है तो देखो यह चीज में आप से question पुछा आ सकता है वर्नर नहीं में सिखाया अगर आप एक complex का bonding pattern दिखाओ जिसे इसका उसमें 6 water molecule secondary valency को satisfy कर रहे हैं जो भी secondary valency को satisfy करता है उसे हम solid lines से दिखाते हैं किस से दिखाते हैं like this और जो भी primary valency को satisfy करता है उसे हम dotted line से दिखाते हैं यहाँ पर 3 chlorine dot दिखाते हैं मैं एक और चीज़ बता दूँ जब की primary valency होती है वो basically ionic bond है ionic bond nature में कैसा होता है non-directed जो primary valency है वो non-directional होती है secondary valency basically coordinate bond है यानि covalent bond और covalent bond कैसा होता है directional होता है इसलिए secondary valency यानि coordination number is responsible for structure of compound coordination number 6 है तो octahedral होगा 4 है तो tetrahedral 2 है तो linear होगा 5 है तो trigonal bipyramidal होगा 3 है तो trigonal cleaner होगा ठीक है चलिए तो यह होगा अब अगर यह complex का मैं बनाऊं वर्नर के साब से तो क्या बन जाएगा solid line से और यही क्लोरीन एक dashed line से भी दिखाया जाएगा यही दोनों काम कर रहा है और दो क्लोरीन सिर्फ और सिर्फ primary valency को satisfy मार्क डेंशियाटी क्या होती बिनाएक इस पर आपसे कैसा question पूछ सकता कुछ इस तरह है question मैं आपसे मलब बनाया जा सकता आपके सामने यह complex है एन एच थ्री एन एच थ्री सी एल बी आर सी एल एन एच थ्री और यहाँ पर आप ले लो कुछ और ले लेता है एन ओ टू माइनस ऐसा अब मैंस बनाऊं यह के तो बार तीन ना चार बैना पांच चे अच्छे इस पांप्लेक्स का फॉर्मलर क्या होगा है ठीक है यह इसका नाम पूछ लेगा आप से कुछ भी कुछ सकता है तो आप क्या करोगे सेंट एटम कौन है कोबार्ट पहले सारी प्राइमरी सेकेंडरी विलेंस से रेंज कर लो सेकेंडरी एनी सॉलिड लाइन्स तो मेरे पास से तीन एजन्स तरी हैं तीनो के तीनों अंदर होगे एक बी आर अंदर होगा एक एक अंदर होगा और बाहर एक क्लूरी हुगा या से इसके कमणओं को फॉर्मला गलत लिखा गया थे गलत कैसे ऐल्फा बेटिकल उडर में होना चाहीए लिखते टाइम भी मतलब सी ओ एन B, C, L मनलब Amine A आता है पहले सही है इनको सही रहे है Amine का A पहले आ गया Bromido का B, Chlorido का C, 992 आ है इनको भी alphabetical order में लिखा जाता है यह आप ध्यान लगना तो का सा Clear है Werners coordination theory समझ में आई अब Werners की theory के उपर based कई तरह के questions होता है जहने से आपको compound का structure बना तो बहुत ही असान questions है देख लो मेरे पास अगर 50 आ गई है तो अगर आवे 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 कोडिनिशन कमपॉंट्स छीए तो यसी को transfer कर लेता है पहले तो सेव कर दो पता पराएगी गाया भूगए तो दिखकत हो जाएगी अधुअ अ कि अ कि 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 इसका नाम क्या था नाम बताओ अपना इसफ़ी सोचाब आए गल दीनाएकर क्या वता है? मार्क नचाटी? क्या होती? मार्क नचाटी? कुछ नचाटी? कुछ नचाटी है मार्क नचाटी? ब्वांचलो भो जून को ऊीडिद कि फें है! बहुत स्लो हो भाई जल्दी ट्रांस्पर हो जाओ हमारे पास समय कम है और आम से हो गई खलो हो जाओ जल्दी ट्रांस्वर जाओ में लाँ दर को कैसे बगाएं मांटेन ड्यू की हो डर अपने आप भाग जाएगा ऐसा बोलता है रितिकराशन बोलता है कि अच्छा मेरे एंसे डी पॉड्कास्ट डाले में भी नाए तो आप उसको यूज कर सकते हो बाकि मैं एक सेशन भी लेने वाला हूं सोच रहा हूं प्लान करता हूं तो कर देनी काम दिया है अब देखें कुछ क्वेशन करते हैं जो बेसिकली वर्णर्स थिवरी के पर होंगे यह देखें कर रहा है वन मोल अप दो कॉंपलेक्स कंपाउंड दिस गिव्स थ्री मोल्स अप आयन और डिजरेशन इंड वाटर इस कंपाउंड का अगर आप एक मोल लेकर बैठे हो एक मोल उससे तीन मोल आयन मिल रहे है इसका अंतलब यह होगा कि एक मॉलिक्यूल से तीन मिलेगे ठीक है one mole of the same complex reacts with two moles of EGNO3 इस compound में EGNO3 से react करने वाला कौन है क्लोरीन तो यह करे रहा है आपको दो mole EGNO3 चाहिए बताव दो mole EGNO3 कब चाहिए होगे जा आपका compound दो क्लोरीन दे रहा होगा that means आपका जो compound है उसमें दो क्लोरीन बाहर होने चाहिए है औक्सिनेशन नमबर एक आलो यह क्या होगा प्लस 3 प्लस 3 है तो कॉडिनेशन नमबर कितना होगा 6 देखो ammonia neutral है क्लोरीन तीन है उसमें दो क्लोरीन बाहर होने एक क्लोरीन अंदर आएगा क्लोरीन नमबर 6 है तो वो तो neutral लिगेंड ही पूरा करेगा compound का formula हो गया और यार नहीं ऐसे दख करेंगा तो co nh3 whole 5 यह compound का formula है है क्या कोई ऐसा कोई और नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर इसका अच्छा यह तीनों सील अंदर है यहाँ पर इसका coordination नमबर ही पांच है जबकि प्लस 3 में कितना होना चाहिए 6 होना चाहिए हाँ अधित्य आइसमरिस्म पूरा चेप्टर कवर हो गया चिंता क्यों कर दो मजाग थोड़ी चलना जब आप से बोला है हर चेप्टर कराएंगे पूरा कराएंगे आपको पैसे सस्ता माल लग रहा है इसके लग रहा है कि क्वालिटी दी मिलेगी सस्ते माल लग रहा है और इसके पैसे कम लिएंगे तो पड़ा भी कम देंगे कोई तिक्कत नहीं है ज्यादा पैसे लेते तो गैरिंटी होती है चलिए खेर सब कुछ कवर करेंगे आइसमरिजम भी करेंगे सिनर्जिक बॉंडिंग भी होगी बहुत कुछ होगा यह तो कलने के बाद में और यह बाद में नाम लिखो जल्दी लिखो भाई कॉंचा सेकंड नाइट्रो अमाइन तो पेंटा अमाइन नाइट्रो कोबाल्ट थर्ड क्लोरेड नाइट्र तो लिखावा नहीं है तो नाइट्रीटो एन यूज करेंगे जो पराना तरीका दिया होगा है हाँ है भी पुराना तो पुराना तरीका यह तो बाद में देखेंगे यह बाद में देखेंगे बताओ हाँ मैनी इडिटी ए मॉलिकुल्ट था रेक्वार तो मेक अ ओक्टा है ट्रव था ओक्टार कोडिनेशन नंबर कितना होगा शिक्स के लिए तो एक ही चाहिए ऐसा कॉश्चन आजा तो मज़ा जाएगा तो यह भी आंसर दे सकते है पिटी जब भी कभी कॉश्चन नंबर चाहर में होगा हमेशा कॉनसा कॉश्च बनाएगा थोड़े पर लिखा है था कॉश्चन प्लस तू और उपर हमेशा स्टीन्च बनता है कन लोग व्रल बेशिन में अंदो ऑ्र कॉश्च्छरिय डीकूर है आकालाका आकालाका अबना है कि यह रहा है आप कंपाउंड ही है इस से आपको एजी सील मिल रहा है कितना इसका 4.7 तो मोल्स निकालो 4.78 डिवेड़ पास का मुलर मास 143 पॉंट तो ध्यान से देखो 478 को 3 से मिल्टिप्ला गरू हूं 4, 2, 21, 2, 23, 2, 4, 3, 12, 2, 14 इसके आसपास ही आ रहा है देखो यह अप्रोक्सिमेट लिसको 1 by 30 यहनी 0.033 मोल दिख रहा है कितना गुना है that means one molecule giving कितना 3 AGC है इसका अलब 3 क्लोरीन कहां होंगे बाहर कोडिशन मेर कितना है प्लस 3 तो 6 NH3 अंदर question खत्तम पर पूछने के तरीका लागे है लेकिन तरीके सबसे आराम से solve कर सकते हैं कितना है हुआ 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 है कि इतना 102.1 यह नहीं 10 mmol कि आपके पास 10 मिली मूल्स यह चाहो तो वह 0.01 मूल लिख लो आपके चाह एकसे से करवाया तो कह रहा है कि 1.2 इंटो 10 पावर 22 आइंस और प्रेसिपिटेड इपिटेड दिवाद भाए क्या गरो 6 इंटो 10 पावर 23 तो यह जाएगा 0.02 मूल आइंस प्रेसिपिटेड है प्रेसिपिटेड है 0.01 मूल से टोटल 0.02 मूल आइंस प्रेसिपिटेड हुए है रेक्शन किससे करवाया आपने अगर ऐसा है इस कंपाउंड ने कितने क्लोरीन दिये होगे तो 2Cl- विल बी अवेलेबल फ्रॉम COCl3.6H2 एट मेंस दो क्लोरीन बाहर होंगे CO H2O whole 5 एक क्लोरीन अंदर होगा एक H2O.H2O के फॉर्म में आ जाएगा पताव करेक्ट आंसर कौन सा होगा और जैसे आपने किया आप तो गेम हो जाएगा गौलत है बताओ क्यों तो अच्छे सर्मा जी जोंके वाह हुई हाँ दिक्कत क्या है यह वोला है 0.02 mol ions precipitate हुए है सो नो ध्यान से when 1 mol AgCl is precipitated this implies 1 mol Ag plus and 1 mol Cl minus precipitated total कितना ions precipitated समझ में आ रहा ही क्या so that means अब खेचला गा तू आगा लेगा so 1 Cl minus will be ionizable तो compound के फार्मुले में 1 Cl बाहर होगा तो बाबू 2 Cl अंदर होगे तो बचा कितना पानी सार और 2 पानी बाहर होगा ऐसा कोई है क्या कौन सा है this will be your correct answer क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है आपसे question करवाना गलत करवाना is not a big task it can be done easily इसलिए सतर्ग रहें सावधान रहें अगर प्रशन कर तुमीशी से पढ़गे सौल करें ऐसी लेंग्विज दुबारा भी आज़के है आपसे दुमीशी दुमीशी दूमीशी से लेंगे से अगर यू अज़के आपसे से रहें आपको सीरुके साफाना गलता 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 है से जो इंपोर्टन्ट केटेग्री सिर्वाद मने कर बाए ये भी कर लो इसमेर इसमा भी नहीं कर पाओ गया लो यह कर लो कर आप ट्राइब कर लो कोई सिर्वाइब कर आप ट्राइब कर लो कोई सिर्वाइब इस कर लो कर लेने इसको आप लुप रहा है इसमें क्या है ना आप जैसे जो कॉंप्लेक्स है उसको concentrated H2SO4 से treat करवाओगे तो यह एक dehydrating agent है यह आप अच्छे से जानते हैं और अर्गनिंग में बहुत पढ़ चुते हैं जब भी किसी आप लिएज ओफ वाटर जो है बाहर आउटसाइड कोर्डिनेशन स्फियर वो कितने आने चाहिए साढ़े तेरा परसेंट तो दिक्कत है बढ़ समझें आप यह नहीं वाटर का मास्स इन में आपको option चेक करना पढ़ेगा तो आप लिखेलो N इन्टू वाटर का मास्स 18 मालो N वाटर मोलेकूल तो इस पार में प्रेजेंट है डिवाइड बाए पूरे कंपाउंट का मोलेकुलर मास्स निकालो 12 96 और 12 108 और 52 160 प्लस 105 माच 265 तो डिवाइड बाए 265 इन्टू हंड्रेट तो यह से आप N के लिए निकालो 13.5 इन्टू 265 डिवाइड बाए 18 इन्टू हंड्रेट तो काम करो ना इन्ट की तो वैलू निकालता है और नहीं पूरे कंपाउंड का निकालता है तो अब सॉल कर लो एक काम करो इसको थोड़ा रियर्रेंज करते हैं इसका टैन यहां देदो तो इसको 27 मांतो एक जीरो गया तो नौ से उड़ाव 92018 93027 इसको एक पॉइंट और दो दो 1.35 तो तो वन पॉइंट 3530 तो फोर क्या स्पास आगा फोर बाई टू इस टू अप्रॉक्सिमेटली दो क्या स्पास आजाए कौन पूरा गल्कुलेट करेगा तो दो एस्टू वाले कि बार होने चाहिए किसमें है इसमें है यही मिरा आंसर है कि समझ पा रहे हैं इन क्वेस्टिन इसका आप लोग ध्यान रखें इस तरह की क्वेस्टिन आपसे पूट सकता है ओके अब यह तो थी वर्नर्स कोडिनेशन थियोरी जो मैं आपको समझा दी है कैसे काम में लेते हैं अब चलते हैं आगे और बात करते हैं एक और नेक्स थियोरी की जो अपने काम में आएगी इस नहीं बोलता है crystal field theory सब से important अपलोग को ध्यान रखना balance bond theory अपने को यूज नहीं करने की काम नहीं आएगी सब अपन CFP से ही करते हैं crystal field theory क्या कहती है पहले तो एक चीज़ की ध्यान रखना it considers that there is no overlapping of orbitals भाई वीवीटी जो है ना वीवीटी वैलेंस बॉन्ड थियोरी वो जफिना केमिकल बांडिंग में पड़ा है hybridization बताती है और बोलती है कि जब central metal atom और ligand के बीच में coordinate bond बन रहा है तो ligand के भरेवे orbital metal के खाली और लाप करते हैं और bond बनता है इसी अफ्टर दिने नहीं कुछ नहीं होती है orbitals occur during formation of complex compound the attraction और bond between central metal ion and ligand is purely electrostatic यह उसको एक ionic bond की तरह ट्रीट का कोई overlapping नहीं है लेकिन overlapping तो होती है वीबीटी भी है वीबीटी सही है पर वीबीटी कुछ चीदों के explain नहीं कर पाते हैं CFT को वीबीटी क्लब कर देंगे मैं दोनों को क्लब करके पढ़ाता हूं ठीक है तो यह कहती है आपके पास यह metal है और यह ligand है तो CFT metal को क्या बोलती है एक positive point charge और ligand को क्या मानती है एक negative point charge तो negative ligand है तो negative point charge अगर neutral ligand है तो dipole मान लेती है पूल का एक positive end होता है और एक तो इस तरह जो कहती है एक इन दोनों के बीच में जो भी bond बनेगा वो एक 100% pure कैसा bond होगा आयन वो यह मान के चलता है ठीक है फिर यह थियोरी कहती है कि जब ligand के चारों तरफ symmetric field है तो जो आपके 5 d orbitals होते हैं dxy d y z d z x square d z square d z square d x square minus y square इन सब क इनर्जी क्या रहती है सेम रहती है इनको हम बोलते हैं degenerate orbitals क्या बोलते हैं लेकिन अगर ligands का field जो है वो asymmetric है कैसा है तो फिर repulsion भी asymmetric होता है जो टेट्राइडल complex हो गया तो इन orbitals के energy change होती है और यह दो parts में split हो जाते हैं उसी चिसको हम बोलते है crystal field splitting क्या बोलते हैं तो splitting कैसी होगी वो complex के type पर depend करती है I hope आप सभी लोग ने splitting एक ने एक बार तो सीखी हुई है बट फिर भी मैं आपको बता दूँ कि जो आपका octahedral complex बनता है तो आप समझने की कोशिश करें एक octahedral complex को अगर मैं draw करूँ paper पे geometry wise तो मान लो यह x axis है मान लो यह y axis है तो यह z axis होगी और देखो यही एक octahedral complex है कहने का मतलब यह है कि जब एक octahedral complex बनेगा तो एक ligand इस y direction से आएगा एक ligand इस y direction से एक ligand इस x direction से एक ligand इधर से एक ligand z की तरफ से आएगा यानि ligand जो है वो metal atom को axis के along approach कर रहे है तो ligand के पास भी electron pair है और जो central metal atom है जो से मान लो iron है मेरे पास iron plus 2 में है iron plus 2 में electronic configuration बनता है 3D6 एक दो तीन चार पांच छो देखो पांच छे पांचो के पांचो डियर्विल्स में electron भरे हुए है तो होगा क्या कि जब भी ligand in metal को approach कर रहा होगा तो रास्ते में देखो जो orbitals है मान लो d x square minus y square उसकी lobes रास्ते में पड़ी होगी ऐसा d z square की lobe इस रास्ते में होगी यानि इसकी electron ही है इसके रास्ते में आ रहे है electron electron में क्या होगा repulsion इस तरह से जब आप एक octahedral complex में होते हो जो पांच degenerate orbitals थे इनकी energy बदलती है और जिन orbitals में ज़्यादा repulsion होता है वो उपर shift हो जाते है तो d x square minus y square और d z square ये दोनों orbitals energy में उपर चले जाते हैं और इस set को हम बुलाता है e g क्या बुलाता है e g ध्यान रखना यहाँ पर यह जी जो है यह symmetry को दिखाता है octahedral complex एक symmetrical complex है देखो proper symmetry है दो बॉर्ड ऊपर चार बॉर्ड एक लिए ठीक है और जो 3 non axial orbitals हैं उन्हें हम प्यार से बुलाता है t2g जिसमें कौन कौन होता है dxy, dyz, dzx इन में repulsion बढ़ा तो इनकी energy तो उपर हो गई तो आप बुलो कि इन में repulsion था ही नहीं लेकिन total energy को balance करने के लिए जितना उपर गए उसे साब से कहा जाता है नीचे तो net energy जो है वो भी भी zero level पर होती है इस तरह से जो gap इन दोनों की बीच में create उसे हम बोलते है डेल्टा O, डेल्टा O is crystal field splitting energy in octahedral field या complex जो भी आप बोलना चाहो एक ही बात है फिर देखें यहाँ पर energy का distribution होता है यह zero level से उल्टा चला अगरो 3 नीचे गए 2 बनाए तो 3 बाए 5 डेल्टा नौट उपर चला जाता है जिसे आप चाहो तो plus 0.6 डेल्टा नौट लिख सकती हो और यह zero level से minus 2 बाए 5 उपर 2 है ना उल्टा लिखा करो 2 बाए 5 3 बाए 5 यान माइनस 0.4 डेल्टा नौट नीचे आ जाता है ये जो गेप है अलग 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 लिए किसी के लिए कम आ सकता है कोई भी 2 लिए सकता है अगर किसी लिए कम ज़ादा है तो सहमें बूलता है is strong field little लिए ऐसा लिए जिसके लिए higher value of delta not हो, यह निस इंपल वर्ड में large energy gap, तो जो ligand बड़ा energy gap create करेगा वो strong field ligand होगा, similarly WFL weak field ligand, ठीक है, weak field ligand, यहाँ पर क्या होगा, small energy gap तो इस तरह से हम ligands को categorize करते हैं into SFLN, WFL, call SFLN, call SFLN, call WFLN, यहाँ लोग आगे cover करेंगे, पर हाल फिलाल यह है octahedral field की splitting, ऐसे आप देखो, जब आप tetrahedral field में आते हो, तो खानी बस थोड़ी उल्टे हो जाती है, तो tetrahedral complex की case में, चीज़ वो ही है, 5D orbital होंगे, बस splitting उल्टी हो जाती है, इस बार T2, यानि 3 non-axial orbital उपर चले जाते हैं, ध्यान देना, इसको हम T2 बोलते हैं, यहाँ G use नहीं करते हैं, अगर tetral complex दिया और दो option में अलग-अलग एग जगा T2G है और एग जगा T2 है, तो कौन सा correct होगा, G word symmetrically use करते हैं, EG और T2G, यह E होगा, बाकी कहानी सेम है, यह कौन से splitting कहलाएगी, delta T, crystal field splitting energy in tetrahedral field, बता हो, यह कितना ऊपर चला जाएगा, उल्टा चलो, तो 2 by 5 delta T ऊपर, और यह कितना नीचे आजाएगा, 3 by 5 delta T, आप देखो, diagram में मैंने यह बड़ा gap बनाया था, octahedral का यह छोटा बनाया था, octahedral field की splitting tetrahedral से जादा होती है, and there is relation, delta T is 4 by 9 times of delta O, फिर आता है, तीसरा complex जिसे हम बोलता है, square planar complex, square planar complex की splitting आप रटन नहीं पाऊगे, इसलिए समझने के उपर focus करें, कि जब भी आपके पास square planar complex बनेगा, देखो square planar complex ऐसा होता है, यह x-axis माल लो, यह y-axis, यह z-axis है, ठीक है, तो अगर मैं orbitals बनाऊं, तो यह orange वाला तो कौन से और्बिटल हो गया होता है, ना हम बता और्बिटल का, यह बनेगे है, dx square minus y square, फिर देखो, एक होगा dxy, जिसकी lobes x और y-axis की बीच में लाई करेंगी, होगा, और एक होगा dz square, जिसकी दो lobes तो z-axis पर होगी, लेकिन इसकी रिंग होती है, जो x-y plane में होगी, क्या आप सभी यह चीज जानते हैं, अब जब ligand आएंगे, तो किदर किदर से आएंगे, एक ligand इदर से आएगा, y-axis की तरफ से, दो ligand और दो ligand किदर से आएंगे, x-axis की तरफ से, तो सबसे पहला direct repulsion किसको होगा, dx square minus square को, एनरजी में dx square minus y square सबसे उपर बैठ जाएगा, second repulsion किसको होगा आता हो, dz square को यह blue वाले dxy को, dz square को, क्यों हो, क्योंकि उसकी ring इस plane में है, तो ring में जो होती है न, जो dz square की ring होती है, इसमें सिर्फ two-third electron, sorry, one-third होती है, बाकी two-third यहाँ पर होती है, जबकि dxy की 100% electron density कौन से plane में है, xy plane में है, अगला number किसका लगेगा, dxy, उसके बाद अगला number किसका लगेगा, dz square, बाकी के जो दो orbital हैं d, वो इस plane से बाहर हैं, उनके एनरजी में similar change आया था, तो यह जो आपके 5 d orbitals हैं, यह square planer field में इस तरह से split होता है, यह gap सबसे बड़ा होता है, इसको हम बोलता है delta sp, square planer, अगर आप order देखोगे, तो सबसे आगे यह होता है, फिर o और फिर t होता है, यह जरूर याद रखे, पूछ सकता है, दूसरा delta square planer जो है, वो 4 by 3 times of delta o होता है, होनी चाहिए, यह एक बार पूछ चुका है, पहले दुबारा भी पूछ सकता है, यह कई लोग को नहीं पता होती है, याद नहीं होती है, रिट नहीं पाऊगे, इसके उपर फोड़ा सा काम करें, complex का नाम लेते ही, आपको उसका splitting diagram दिखना चाहिए, वैसे हम बता दू, octahedral के लिए ही सबसे ज़्यादा काम में आता है, उसी के लिए हम लोग बात करेंगे, बट वो अपन करेंगे next class, यानि कल, ठीक है ना, तो आज अपन इतना ही complete कर रहे हैं, कल हम लोग यहां से आगे बढ़ेंगे, हाँ, फिर खतम हो जाएगा, फिर आपका पी ब्लॉक बचेगा, ओन्लाइन के लिए तो सिर्फ, वो अपन लोग दो-तिन लेक्चर में cover up करेंगे, और atomic structure बचावाए थिन थोड़ा सा, तो वो cover up करना, तो वो हो जाएगा, कोई दिक्तेत वाली बात नहीं है, तो आज अपन इतना ही complete कर रहे हैं, आप इनके उपर based questions एक बार try कर लें, next class फिर हम लोग यहां से आगे, तो देखो last class हम लोगों ने splitting के बात कर लेती, कैसे octagonal field में, tetraidal field में और square field के इंदर क्या होती है, splitting होती है, आज हम वहीं से आगे बढ़ने जा रहे हैं, और बात कर रहे हैं, hybridization, electrons, filling इन सब चीज़ों की, filling of electrons and hybridization in octahedral complexes. तो अगर आप पास कोई भी एक octagonal complex है, और आपको उसके अंदर electrons को भरना है, hybridization निकालना है, वह बहुत सिंपल से बात आप ध्यान रखना, जब भी आप octagonal complex की बात कर रहे हो, तो आपको filling जो करनी है, वो splitting के through ही करनी है, उसके through करनी है, splitting के थीक है, तो मैं सारे exam देता हूँ, सिंपल से आपसे बात करें, मान लो D4 configuration है, तो दो case में आपको electrons को भरना होता है, एक weak field legend के case में, और एक आप भरते हो, strong field legends की case में है, तो अगर आप strong field legends की बात करें, ऐसे case में D4 कैसे भरा जाएगा, तो देखे, D4 weak field ने भरोगे, तो 1, 2, 3, good evening, अपक्षा, good evening, और 4th, अब क्योंकि weak field legend होता है, तो यह वाला gap relatively कम होता है, splitting का gap, तो 4th electron यहाँ जाएगा, यानि सिंपल वर्ड्स में आप यह बोल सकते हो, कि electrons की pairing नहीं होगी, और अगर strong field legend है, तो gap बड़ा होता है, दिखाया नहीं है अपन ने, तो 1, 2, 3, और 4th electron यहाँ पर भरा जाएगा, electron उपर जाने के जाएगा, यहाँ पर pairing को prefer करेगा, तो यह strong field legend के case में gap क्या होता है, बड़ा होता है, दूसरी चीज, आप इध्यान दे, जब तक आपके यह दो d orbital खाली है, octadal complex में आपको d2 sp3 hybridization मिलेगा, और इसे हम लोग बोलते हैं inner orbital complex, और अगर यह खाली नहीं है, तो फिर आपके बाहर वाले d orbital काम में आते हैं, और hybridization बनता है sp3 d2, जिसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं, outer orbital complex के नाम से, बात पर focus करें, जिसे अगर आप समझें, तो normal convection अगर मैं देखो, तो आपके पास 5 3d orbital होंगे, 1 4s होगा, 1 4p होगा, और इसके अलावा 5 4d orbitals होंगे, अगर आप इस convection के इस पर replicate करें, तो 1, 2, 3, 4, आपको octadal में coordination number होता है 6, 6 bond बनाने के लिए 6 खाली orbital आपको चाहिए होंगे, तो वहाँ पर आप यूज़ करते हो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये 6 orbital आप यूज़ करते हो, तो देखो, ये वाला जोटी है, ये outer d orbital है, n, और ये क्या है, inner है, n-1, तो देखो, यहाँ पर बाहर वाले d orbital काम में आ रहे हैं, तो इसका hybridation क्या होगा, sp3d2, बहुत है सिंपल है, अगर ये d orbital भरे हुए हैं, तो hybridation बाहर वाले d orbital सी होगा, sp3d2, क्योंकि outer orbital काम में आ रहे हैं, ये से हम बोलते हैं, outer orbital complex, similarly, अगर आपके पास इस configuration में आप देखो, तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा, 3d, 4s, and 4p, तो यहाँ पर, 1, 2, 3, 4, इसी को replicate कर रहा हूँ, तो अंदर वाले 2d खाली है, sp3, देखो 6 orbital हो गए, और hybridation क्या हो जाएगा, d2, sp3, क्योंकि यह इनर डियर्विल काम में आ रहे हैं, तो इसे हम लोग inner orbital complex बोलते हैं, दो चीज़े हैं, उसके लावा यहाँ देखें, यहाँ पर चार android electron है, यहाँ पर सिर्फ दो android electron है, इसका net spin जादा आएगा, जोसे हम बोलते हैं, high spin complex, इसे हम लोग क्या बोल देंगे, relatively low spin complex, यहाँ पर भी inner electron है, paramagnetic, यहाँ पर भी inner electron है, paramagnetic, और mu जो होता है, magnetic moment उसका formula क्या बनता है, root n into n plus 2 बहुर magnetron, तो यह इसकी unit बनती है, यहाँ पर n जो है n, वो क्या कहलाते हैं, number of unpaired electrons, क्या कहलाता है, number of unpaired electrons, तो यह आपके वैस कुछ छोड़ी चीज़ है, जो आपको पता होनी चाहिए, इनकों यूज़ करते रहेंगे, अब बात ही आती है, कि हमें कैसे पता लेगा, कि एक legend weak field है, या फिर strong field है, उसके लिए मारे पास एक series होती है, जिसे हम लोग spectrochemical series के नाम से जानते हैं, और यह आपको याद होनी चाहिए, इसमें कौन को रहता है, I minus, BR minus, SCN minus, NO2 minus, सॉरी, इतना बुरा था, कालू, शामू, नाई, कौन? इतना बुरा था, था फॉर थायोसाइनेट, कालू, शामू, नाई, फूले, F minus, हाथ, हाइड्रॉकसाइड, OH minus, SA, acetate, CH3, COO minus, उसके ऑउक्जेल, उसके याद दिल्निमोनी के एक छोड़ा सा, क्या है यह कि इतना बुरा था, कालू, शामू, नाई, फूले, हाथ, हाथ, that is from हाइड्रॉकसाइड, उससे उठाया है, acetate यानि ऐसे, उसके यानि ऑउक्जेलेट, और लास्ट में आप फिलार आता है, कि पानी भरा हो जैसे, पानी भरा हो जैसे है, तो पानी तक यह सभी के सभी वीक फिल्ड लिगेंड्स है, जो पिंक कलर में लेकर हैं, सभी के सभी वीक फिल्ड लिगेंड्स है, इसके बाद शुरू होता है, स्ट्रॉंग फिल्ड लिगेंड्स, उसमें आता है, NCS माइनस, इससे आप बोल सकते हो नवीन चंद्र सक्सेना अमन पाने के लिए इन दिनों यह इन दिनों इन दिनों अमन पाने के लिए के लिए नौ सेना यह आता है एन ओ थ्री माइनस कहां पर यहां पर यहां पर यहां यहां एन ओ टू माइनस आए गा एक्सट एगा यहां यहां एगा नौ सेना और यहां आएगा चक्कर लगा रहा है यह आपके पास basic spectrochemical series से आप idea लगा सकते हो कि कौन strong field है कौन weak field अच्छा यह जो series है this series is applicable for for 3D series only इसमें नोटो यहां कर लो एन 3 माइनस आप नोटो माइनस में नाटोजन डोनर है ना नाटोजन के पास दो रेक्टोन आप ठीक है ध्यान रखना इसमें कुछ उड़े points है for 4D and 5D series elements 4D and नोगा और अच्छा आपके series elements all ligands are SFL क्या होता है 4D, 5D लिए सारे ligands क्या होता है SFL होता है दूसरा यह मैं आपको पहले बता चको हूँ या रखना for CO3 plus oxygen donors act as SFL जैसे आप देखो oxalate for example oxalate C2O42 minus water यह वैसे weak field ligand है लिए बॉर्डर पर है CO plus 3 की pulling power इतने अच्छी होती है कि electron microscope तरफ खींच लेता है और यह दोनों जो है उसके लिए किसकी तरह काम करते हैं स्ट्रॉंग field ligand की तरह काम करना शुरू करते हैं इसी तरह NH3 जो है act as weak field ligand for Fe2 plus Mn2 plus कभी कभी यह काम में आ जाते हैं इनको अपनुक ध्यान लगए करते हैं आको बंदीन करatे है झाल झाल हो गया चलाएंगे चली बहुत बढ़िया तो अब इसके वेशिस पर हम डील कर सकते हैं कंपाउंट से तो रेंडम ली आपको कोई भी कंपाउंट बनागे दिया इसका से आप पास एक तो है कोबाल्ट का जो ऑक्सिडेशन नंबर है वो प्लस 3 है तो कोबाल्ट का खुद का एलेक्टरोनी कॉंफिगरेशन क्या होता है तो वह होता है 3D74S2 जब कोबाल्ट यहां प्लस 3 स्टेट में आएगा तो कॉंफिशन क्या बचेगा 3D6 आपको दिख रहा है कोडिनेशन नंबर 6 है तो जब भी हम ओक्टाइडरल कॉंफिग से डील कर रहे हैं तो इस तरह से स्प्लिटिंग करवा के हमको एलेक्टरॉंस भरने होंगे तो 6 एलेक्टरॉंस भरने है क्लोरीन जो है CL- कैसा लिगेंड है वीक फिल लिगेंड तो भरो 1,2,3,4,5,6 अब देखो यह वाले डि अब यहां पर जो आमोनिया है वह कैसा लिगेंड है तो छे लेक्टरॉंस भरेंगे 1,2,3,4,5,6 यहां इबरिटाशन होगा D2SP3 यह कहला हैगा Inner Orbital Complex इसी के साथ-साथ यह Low Spin Complex होगा और वो High Spin Complex होगा नेचर में कैसा होगा डायमाट तो यह सब हर बार यही करना है जब भी Coordination Number 6 हैगा Splitting करवाएंगे Electrons देखेंगे Fill करेंगे अगर Unpill Electrons है तो पैरा Magnetic नहीं है तो कैसा होगा डायमाट यह कानी Coordination Number 6 की फिर आपके पास क्या हो सकता है अगर आप पास Coordination Number 4 हो तो देखो Coordination Number 4 में हम Direct Trick यूज़ करेंगे Use Trick and Fill Without Splitting आप चाहो तो Splitting से भर सकते हो तो उसके लिए आपको बहुत सारी चीज़े पता होनी चाहिए तो बैटरी है कि आप इस Trick को यूज़ करें Coordination Number 4 में आपको अगर WFL है तो आप कोई Pairing नहीं करोगे No Pairing और अगर SFL है तो आप Pairing of Electrons करोगे First Pairing को प्रिफर करेंगे और देखने में आपको लगे पैरिंग अब हम हूंसरूल के अगेंस्ट कर रहे हैं और एक्चली हम हूंसरूल को हमेशा फॉलो करते हैं जा Splitting से भरोगे तो हूंसरूल फॉलो होगा अभी उन चीज़े में नहीं पढ़ता है अभी का आप संज़े Coordination No.4 है Electrons भरने हैं इसे मेरे पास एक Complex है NiCl4 2- इसमें आप देखो Nickel खुदका Electronic Configuration होता है 3D8 4S2 इस Complex में Nickel Plus 2 स्टेट में है तो जब Nickel Plus 2 में आगे आ तो Conformation क्या बनेगा 3D8 अब आपको Splitting नहीं करनी है आपको Simple भरना है D तो यह 3D है इसके बाद 4S होगा फिर 4P होगा Coordination No.4 है तो आपको 4 खाली orbital चाहिए ठीक है आप भरो 8 electron pairing नहीं होगी CL- weak field ligand है तो without pairing भरो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 हो गया इधर की derivative खाली नहीं है यह 4 खाली है तो यह 4 खाली है तो यह 4 orbital काम में आएंगे तो बताओ hybridization क्या हो जाएगा SP3 और इसकी geometry यानि shape क्या हो जाएगी tetra है वहीं अगर आप example लेने की कोशिश करें समझने की कोशिश करें Ni cn whole 4 2- यहा निकल कौन से स्टेट में है plus 2 तो plus 2 स्टेट में फिर से वही 3D8 लेकिन इस बार जब हम इलेक्ट्रॉंस को भरेंगे तो यह 4S यह 4P और यह 3D इस बार पहले pairing करते जो लगए 1 2 3 4 5 6 7 8 अब आप देखो तो चार orbital में एक यह ए एक यह और दो यह यहाँ पर hybridization क्या हो जाएगा dsp2 और dsp2 में shape कैसी होती है square planer actually मैं आपको बताऊं square planer बनेगा ही जब configuration d8 होगा तो आप simple जादे रह सकते हो कि कि किसी भी element का अगर d8 configuration है sfl है और coordination number 4 है तो यह हो गया सार्व भोमिक सकते है universal truth यह हमेशा कौन सा complex बनाएगा square planer एक और चीज़ में आपको बता चुका हो pt plus 2 and pd plus 2 बताऊ coordination number 4 यह आएगा हमेशा और geometry क्या बनने वाली है square planer आप उसे trick बोल लो observation बोल लो very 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 important अगर d8 configuration है sfl है तो यह पक्ता है कि complex क्या अबने वाला है square planer जब coordination number कितना होगा यह आपको आ गया बस हो गया अब आपको hybridization के magnetic director के बहुत सारे questions बिलेंगे तो देखते हैं कौन-कौन से questions है और कैसे हम उन questions है deal करने पादे है करने पादे है देखें एक क्वेस्टिन चोड़ा सा अंचर बताया है क्वेस्टिन चोड़ा बताया है क्वेस्टिन चोड़ा बताय है इनमें से कौन सा आउटर और्विटल कॉंप्लेक्स है आउटर और्विटल में क्या होता है पहली बात तो आपका लिगेंड जो वह स्ट्रॉंग फिल्ड नहीं होना चाहिए ढंड़ी को यहां जो यहां भी स्ट्रॉंग फिल्ड यहां पर भी स्ट्रॉंग फिल्ड धिल्स फिल्ड था सब्सक्राइब काम में आएंगे हाइब्रेशन क्या होगा SP3D2 और यही आपका आगे बड़ेंगे हैं करेक्ट ओर्डर ओफ मेगनेटिक मोमेंट्स अमंग इस आपको नंबर ओफ अनप्र एलेक्टरों जोनने पड़ेंगे ढूंड लेते हैं दो तो देखो कॉर्डिनेशन नंबर चार वाले हैं और एक कॉर्डिनेशन नंबर छे वाला है कॉर्डिनेशन नंबर छे वाले को तो स्प्लिटिंग से भरेंगे और चार वालों को ऐसे भरेंगे ठीक है तो पहले चारह से बात करते हैं देखो MN प्लस टू में है MN प्लस टू में configuration क्या बनता है 3D5 MN के साथ जो लिगेंड है वसी एले वीक फिल्ल लिगेंगे तो पांच electron एक दो तीन चार पांच तो MN वाले केस में आपको पांच दूसरा कौन है CO प्लस टू कोबाल्ट प्लस टू में confusion बनेगा 3D7 कोबाल्ट कहुता है 3D7 4S2 अब coordination number 4 है तो नॉर्मल तरीके से भरना है लिगेंड कैसा है CO के साथ भी वीक फिल्ल तो 1,2,3,4,5,6,7 तीन अन्पेड इसके पास 5 है और 6 में कौन है FE प्लस टू में configuration क्या बनता है 3D6 और FE के साथ लिगेंड है strong field तो 1,2,3,4,5,6,0 अन्पेड एलेक्टरॉन तो correct answer will be option number 3 वैसे अगर आप सिर्फ FE को भी चेक कर लेते तो भी आपको अपना answer मिल जाता क्योंकि A की option मों सबसे पीछे है option elimination से भी आपका काम हो जाएगा कर सकते है the value of spin only magnetic moment for one of the following configuration is 2.84 वैस बोर मेगनेटरॉन the correct one is 2.84 बोर मेगनेटरॉन is equals to root n into n plus 2 तो देखो अगरे 9 होता तो root 3 आजाता 9 से कमेने 8 के असपास होगा that means आपको दो अन्पेड एलेक्टरॉन चाहिए देखो 2 into 2 plus 2 is root 8 और root 8 2.84 के असपास आएगा आएगा ना तो दो अन्पेड एलेक्टरॉन कहा मिलेंगे अभी देखते है strong field D4 कुछ नहीं दिया तो अपने को तो अक्टरल ही मानने करना पड़ेगा इसको टेट्रहेडरल में स्प्लिटिंग से कट सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है आप देखो फेले तो ऑक्टाइडल से ही करना पड़ेगा आपको इसको लिखना चीज़े था वैसे इसे है ना तो दी फूर बरो strong field वन टू थ्री फूर दो अन्पर इलेक्ट्रों ठीक है दी फूर वीक में तो चार अन्पर इलेक्ट्रों के यह हो इनी सकता ना चीज़ेडल सिस्टाइड वीक जोचे वीक तीन पर रेक्ट्रों ये भी नहीं हो सकता यही को स्ँपासिवल है यही आपका करेक्टाती समझ गें आ और आगे बढ़ता है निकल कंबाइन गिद नेगेटिव मोनो डिंटेट लिए एक्स माइनस टू फॉर्म अ पैरा मेगनेटिक कॉंप्लेक्स कॉंप्लेक्स पैरा मेटिक नमबर अबन प्रिट्रों होंगे देखो निकल आपको प्लस टू में दिख रहा है कॉडिनेशन नमबर चार है कॉडिनेशन नमबर चार में अगर D8 कॉंफिगरेशन में SFL हुआ तो 1,2,3,4,5,6,7,8 एक प्रिट्रों नहीं होगा तो नहीं हो सकता होगा क्या टेट्रहेड्रल ही होगा 3 और 4 में से एक आंचर होगा अब टेट्रहेड्रल के लिए क्या करोगे 1,2,3,4,5,6,7,8 दो अनपे लेक्ट्रों बचेंगे SP3 आएगा तो करेक्ट कांसर क्या हो जाएगा बोलो समझ में आ रहा बलाओ अब करें पानी तो पानी की केस में पानी ही लेकंट की तरह काम करेगा ठीक है तो पानी लेकंट की तरह काम करेगा और कॉडिनेशन नमर अगर चार है तो देखो वीक फिल्ड लिगेंट है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ सही है तो दो अनपे लेक्ट्रों के साब से मेगनेटिव हमेंटी आना चाहिए लेकिन अगर निकल का सिक्स कॉडिनेशन इंबर का बन गया तो कॉम्पलेक्स तो डी एट वीक फिल्ड वन तू तू त्री फूर फाइफ सिक्स सेवन एट तब भी दो यह अनपे लेक्ट्रों हों यह नहीं ना कॉन सा कॉम्पलेक्स है तो अपने दोनों पॉसिलिटी चेक ही है अगर दोनों में अलग अलग होते तो कोई एक option दिया हो तो उस कौन सा लेते हैं तो दोनों ही case में दोन पॉलेक्ट्रों आ रहे हैं कोई भी हो spin only magnetic moment के आएगा 2.84 अब समझ में आ रहा है चलो reverse order में चलता है अब कर दो कर सकते हो तो बड़ी बात नहीं हो गया आपको चलो यह भी करी लेते हैं हाँ जी जे एडवांस 23 का question concept तो सेम ही है चाहे में में चाहे एडवांस स्वांस झाल झाल चलिए तो पी चेक कर लेता है तो टी टू में सिक्स टी टू जी लिखा है जी मतलब कौन सा फिल्ड हो गया ऑक्टाइटरल जी वर्ड करते हैं आक्टाइटरल के लिए तो भरो छे एलेक्टरन कब आएंगे बन टू तू त्री फोर फैफ सिक जब सेफल होगा इसफल इसफल यह रहा ऐसेफल एक इसफल देखो कोबाल्ट प्लस फिर्में डी शिक्स होता है एसफल यह बनेगा तो पी का अंसर 3 है यानि या और देखो अब एह और भी तो गः बसाएं आफो पुरा क्यों सा फिल्ड है तो कॉडिनेशन नमबर 4 कौन से ऑप्षिन में इन दोनों में है वीक फिल्ल लेगेंड दोनों में यहां एरन आएगा प्लस 3 और यहां कोबाल्ट आएगा प्लस 2 आएरन प्लस 3 में पहुंच जाएगा 3D5, 3D6, 4H तो होता है और कोबाल्ट प्लस 2 में पहुंच जाएगा 3D7, D7 यहां भरो आप देखो इलेक्ट्रोन कितने पांच, तो पांच तो इसी के अंदर है, आरफोर होना चाहिए, करेक्ट आंसर विल भी ऑप्षिन होता है, अब तो उस फिलिंग सही किसे करने आए चाहिए, सही है, फिर अभी मेंस वाले कर लेते हैं, यह आप कर लेना घहबो बैठ के, हम, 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 हम स्टू तीन चले सी ओ प्लस टू है तो सी ओ प्लस टू का बन जाएगा थ्री डी सेवन ओक्टाहेट्रल है तो स्प्लेटिंग कर वाओ साथ एलेक्ट्रोन है एक्स टू कैसा लिगेंड है स्टू अगर यह इसीओ प्लस टू क्या और क्यों कि कोबाल्ट प्लस ट्रे में कांश्यूचिन क्या बनता है 3D6, octahedral complex और cobalt plus 3 के लिए H2O किसकी तरह काम करेगा SFL तब answer होता 0 तो टीटू जी में भी अच्छा हम पर टीटू जी पूछाएगा हाँ, तो answer 1 होगा 3 नहीं हो 3 तो टोटल है है ना पूछा किसमें है टीटू जी ध्यान रखें इसका answer 1 है और यहाँ गर plus 3 होता तो answer कितना जाता 0 चला परस्ट क्यों किसके लिए देखो तो जो जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग एनर्जी है इस डिरेक्टली प्रपोस्टनल टू स्ट्रेंथ ओफ लिगंड लेकिन लिगंड तो सेम है दूसरे डिरेक्टली प्रपोस्टनल टू चार्ज अपॉन साइज अपॉन साइज अपॉन सेंट्रल मेटल अटम तो इजे को सब पे चार्ज भी सेम है सी आर प्लस थ्री टी अप्लस थ्री एफी प्लस थ्री एंड एमिन प्लस थ्री तो स्केंडियम टाइटेनियम वेनेडियम क्रोमियम मैंगनीज और इधर कौन है आयरे एजसरियम लिए कि प्लस थ्री है प्लस थ्री है और यहां पर रहे टी आई प्लस थ्री हुए तो से लेफ्ट राइट चलने पर कि अब कर दो नार्मल साइज साई तो क्या होता है यहां से इंकमंद 12 की उता है constant रहता है पर देसे प्लस थ्री आयंड बढ़ेगा size भी क्या होगा काम होती है कि प्लस थ्री आयंड की size देना तो f e plus 3 का सबसे जादा आना चाहिए बस सबस्यादा crystal field splitting किसकी हो जाएगी f e plus 3 की size क्या होगा plus 3 आयंड सबसे छोटा f e का ही m n का होता है यह में प्लस थ्री है नहीं एक्चुली का होता है आप देखोगे ना confusion तो 3d 5 4s 2 है m n का तो 4s खाली अब electron 3d में है सरे एक दो तीन 4 electron बचेंगे और f e में आ जाओ 3d forest तो गया एक दो तीन चार पांच electron बचेंगे 3d 5 forest ठीक है तो वैसे भी iron का atomic number ज्यादा है यहाँ पर z effective भी ज्यादा होगा z effective ज्यादा होगा तो iron का ही ज्यादा प्लस 3 दीन अच्ट्री अट्री प्लस 3 मन फ्लस 3 अट्री प्लस 3 अधि प्लस 3 अधिट्री आया या कौन सब्सक्राइब करां है जएड इफटिव निशानेगा तो कौन सब्सक्राइब वह अलोगती है कि आप वो भी रिखाल सकते हों इसमें पर स्प्लिटिंग इनर्जी वो श्क्रिशन अनर्जी जवाब बता रहा है फॉर्मला उसको त्रस्क्रिश्टल अनर्जी पर आये सबके अस अलग लग हैं यह तो गलत लिख दिया इसने उसको कुस्टल फिल्स अनर्जी बोलते हैं वो तब बेद सीखेंगे एक बार देख लेंगे स्केशन को भी दुबारा इसको भी स्किप कर दो इसको अब स्क्प कर दो इस मेरे साब से आप सही किये रह सकता है वो ही कुछ शिवे से हां बताओ विच और फॉलइंग कॉंप्लेक्स विल एक्सिम्म अट्रक्शन तो न अप्लाइड मेगनेटिक फिल्ड मैगनेटिक फिल्ड पर ट्रक्शन कॉन लगाएगा अब देखो सभी में यह तो स्ट्रॉंग फिल्ड है इसको साइड मेरे लास्ट में चेक करना यह वीग फिल्ड वह वीग फिल्ड वह वी वीग सब साथ अंपर लेक्टरन किसके पास होंगे कि ले पास तुम गई यहां लेए गा 3D7 और अक्टरडल कॉंपलेक्स है कोबाल्ट प्लस 2 लिए वाटर वीक फिल्ड होगा तो साथ एलेक्ट एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, तीन अंग और एनाई, प्लस टू होता है त्रीडी, एट जिंक को तो चेक ही मत करो, जिंक प्लस टू होता है यहां दो यहां तीन करेक्ट आंसर क्या होगा ऑप्शन नमबर दो आवे ऑनलाइन वाला तुम भी आंसर तो देजो बाइटे-बाइटे देख रहे हो बज़ें दर्सक की तरह यह तो अभी पढ़ेंगे यह भी वो है यह वो फॉम्ले वाला इसको भी सी एफसी डिख जिया है जो जी बताओ जी एफसी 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 ए क्यों है कि इस्ता मज़ गया बोल नहीं पार है और देखो दोने यह अक्टाइटल कॉंप्लेक्स है सी आर कॉंसिस्टेट में प्लस थ्री सी आर कॉंसिस्टेट में बनेगा डी थ्री कि चाहे स्ट्रॉंग फिल्ड हो चाहे वीक फिल्ड हो डी थ्री वरने गए की तरीका दोनों में सेम नंबर आपन पर आएंगे म्यू भी क्या आएगा सेम आंसर क्या हो जाएगा वर सब्सक्राइब आए फेह 2 और हुल 6 प्लस 3 तो एफीप्लस 3 में क्या बनेगा ठीड़ी 5 अब वीक फिल्ड लिगेंड है तो पांच इलेक्ट्र नेंप्ट अन्पड़ लेक्ट्राइब पांच का कितना हो गया रूट 35 पाइफ पॉइंट सम्थिंग एक ही ऑप्शन में यही आंशर है चिलर साथ इस बताओ भाई देखें परड़ाशन फेरोसाइनेट क्या होता है के फोर एफ़ी सी एन मिल चुके हैं इसमें इरन कॉंसिस्टेट में प्लस टू स्ट्रॉंग फिल्ड लिएंट आरन प्लस टू में दीशिक्स दीशिक्स में एक दो तीन चार पांच छे तीन पेर अफ लेक्ट्राशन कितना दूफिकल्ट गेशन था बताओ इससे असन कॉसन क्या ही मिलेगा जी बोल रहा है ओक्टा हेड्रल तो ऑप्शन ही गया बचे तीन ऑप्शन लोग स्पिन याने सारे लेक्ट्राशन पेर्ड फॉर्म में होंगे तो इस्ट्रॉंग फिल्ड लिएंट लिएंट गेशिक्स लिकना भी नहीं पड़ेगा बर्बाद कुछ अच्छा देता है कोबाल प्रस्ट्रीग लिए टू कौन बोला है मैं नहीं बोला मैं नहीं कोई और बैर मैंने तो बोला ऑक्सिएन डोनर बोला यह लगा लेगा आपने है अजी आंचर जी हुआ जी स्थिंट फॉछ्ड़न देश्ट फ़िसंट फॉर्स्ट पॉका हुआ को भु्न है भी अभरिवाई है लो घंन अभरो कर दो यह है कर दो व 이걸 भी और हम वालो भालोым कि बस चलिए वेरी गुड गल आते हैं मेरे सबसे आंचर सेकेंड आना चाहिए बागी देखते हैं देखो एनाई सीयो होल फोर इसमें निकल का ऑक्षिन स्टेट जीरो है तो निकल का कौन फिशन होता है थ्री डी एट फोरेस्ट टोटल दस एलेक्ट्रॉन है स्ट्रॉंग फील्ड लिगेंड है कॉर्डिनेशन नंबर चार है दस एलेक्ट्रॉन जीरो एनपल लेगा कि पीछे आना चाहिए और वो दो ही ओप्षन में सैकंड में और ठीक है अब एक जगा बी एक जगा सी है तो बी को चेक कर लेता हूं बी में आइरन है प्लस थ्री मेर आएगा 3D5, वीक फिल्ड लेगेंड है, 5 के 5 अनपेड एक्ट्रॉन है, C वाले में कोबाल्ट प्लस 3 है, प्लस 3 में कोबाल्ट आता है 3D6, 3D6, वीक फिल्ड लेगेंड, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 अनपेड एक्ट्रॉन, तो B, C से आगे आएगा, so correct answer will be option number 2, very good, konal और अध्या, तो यह बता दो, F e प्लस 3, प्लस 3 में F e क्या हो गए, 3D5, एक अनपेड एलेक्ट्रॉन, M n प्लस 3, 3D4, 3D4, एक दो तीन, चार, दो अनपेड एलेक्ट्रॉन, CO plus 3, 3D6, चार अनपेड एलेक्ट्रॉन, M n plus 2, 3D5, पाँ अनपेड एलेक्ट्रॉन, सहीए है, विच अनपेड एलेक्ट्रॉन, प्लस एलेक्ट्रॉन, OCTAHEDRAL, DIA MAGNETIC, Observed magnetic moment of the complex M n n c s 6 x minus is itna, x की value बताओ, बताओ बाई, 4, 4, वे देखो, यहार है, MAGNETIC मेंट 6.06 एक्वाल टू रूट n n इंटो n plus 2, तो स्क्वायर करो, 36 के आसपाद value आएगी, 36, तो यह बन जाएगा, कितना, अगर इनके लिए 5 होती, तो 5 x 2, 35 बनता, तो 5 से आगएगा, 6, 6 x 6 plus 2, कितना हो जाएगा, 48, 48 का रूट थोड़ी आएगा, तो अगर टू इसके लिए, कही न कहीं न गेंगे, गोम फिर के N के रूट यू, पांच के आसपास आने वाली है, तो जा बेटा उपर मीचे हो आई इसका, था आना, तो 5 ंपर लेक्टरों mN में कब आएगे, MN क्या होता है 3D 5 4 is 2 जब MN प्लस 2 में होगा तब जा कि उसके पास 5 एंप्लेक्ट होना है तो यहाँ पर MN को प्लस 2 में लाने के लिए देखो प्लस 2 प्लस 6 इंटू थाज़ी नहीं होता है माइनस 1 is equal to माइनस X X के लिए जाएगी 4 तो इस तरह से घुमा फिरा के आपसे question पूछेगा करना आपको वही है ले लो हाँ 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 पूर्ट है जो ही है तो बहुत सिंपल है SFL, WFL, SFL, SFL अब कुबार देखो प्लस 3 में होता है D6 coordination number 6 SFL 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0, 1 पर एलेक्ट्रॉन सीक आंसर 1st कहां कहां पर है 1 और 4 तो बागे दुनों को भाड़ा जाना तो यहाँ क्रोमियम प्लस 3 में है क्रोमियम प्लस 3 में होता है D3 strong field D3, 1, 2, 3, 3, 0, 1 पर एलेक्ट्रॉन एक आंसर होगा 2nd, A के option में है यही आंसर होगा इसे तरह आप बाकी को भी चेक कर सकते हैं तो बहुत सारे question है बहुत सारे आप करते रोगए practice कर लो घुमा पिर आके कहांई वही है कभी इदर से घुमा लेगा कभी ऐसे खुमा लेगा यह पूछ लेगा लेकिन नेमिंग है बताओ क्या माम होगा first option very good नहीं सही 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 मजाक कर रहा था सही ना first d धुरुवाराध्याप कांसर d आ रहा है इस equation का दे रहे हो पिछले वाले का दे रहे हो यह को है को है कबानी क्यों फस्स से फूर बाग है क्यों बिलकुल potassium oxalate के लिए बिस्ट्रिस यूज करते हैं तो tris oxalato cobaltate third ठीक है बागे बाप कर ले ना मैं चल रहा हूँ आगे और चीज़े भी पढ़ने है फिर अपने को चले तो यह हुई बात कैसे अब आपको अक्ताडल कॉंपलिसे केस में क्रिस्टल फील्ड स्टेबलेशन एरजी की वैल्यू कल्कुलेट करने होती है तो बहुत है असान है सारे केस मुझे करने दुरूरत नहीं एक केस दो तीन केस समझा दूँगा मैं आपको माझ लो मेरे पास एक केस है D4 WFL ठीक है octahedral की बात कर रहे है octahedral same इस तर आप tetral को भी कर सकते हो ठीक है और D4 SFL तो आप देखो स्प्लिटिंग करवाएंगे हम लोग लाइक दिस ठीक है और डी फूर ऐसे फिल में स्प्लिटिंग करवाँ बताओ स्प्लिटिंग कैसे होगी स्प्लिट सेम ही होगी लेकिन अगर वीक फिल्ड लिकेंड है तो एलेक्ट्रॉन कैसे पर जाएंगे 1, 2, 3, 4 और यहां कैसे पर जाएंगे 1, 2, 3, 4 यह 0 लेवल होता है 0 से कितना उपर है उल्टा चलता है 3 by 5 delta not उपर और यह minus 2 by 5 delta not नीचे है अब अगर आप यहाँ पर CFSE की value निकालो तो क्या बनेगा 3 into minus 2 by 5 delta not plus 1 into 3 by 5 delta not आई तिंग आप लोग सही कह रहे थे हैं जो अपने question किया थे हैं चार अला लगते हैं उसने लिख का लगत दिया है मिस्प्रिंट हो गया है CFSE की यहाँ निकालो अब यहाँ आपको ध्यान रखना पड़ेगा देखो यहाँ नीचे कितने लेक्टरोन है 4 4 into minus 2 by 5 delta not अब आप फोकस करें अगर आप नॉर्मल डी 4 लिखो तो नॉर्मल डी 4 में क्या होता है एक, दो, तीन, चार कोई भी लेक्टरोन पेर नहीं है अब आपने यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पेर बना है न्यू एक्स्ट्रा पेर तो नया एक्स्ट्रा पेर बनाने के लिए आपको क्या सप्लाई करने पड़ती है पेरिंग की सिर्फ नए पेर के लिए है अगर पहले से कोई पेर बना हुआ है तो पर इसको हम हटा देंगे कैसे समझाता हूं यह क्लियर है अगर मैं इसकी जगा लेट से डी सिक्स कॉन्फिगरेशन यूज कर लेता हूं एक केस डबलू एफल और एक केस सफल वही ओक्ता हेटरल कॉंपलेक्स है तो दी सिक्स डबलू फ्री फोर फाइफ एंड सिक्स एक पेर यहां बना और दी सिक्स सफल अगर मैं देखता हूं तो वन टू थ्री फोर फाइफ सिक्स इससे मुझे कंपेर हमेशा करना जब स्प्लिटिंग निकालूंगा इस चीज़ का ध्याम रखना नॉर्मल डिस इस कैसा होगा वन टू त्री फोर फाइफ सिक्स तो देखो इसमें एक पेर पहले से प्रेजेंट था यह जो है यह नया पेर नहीं है इस मॉलीकिल में पहले से एक पेर तो था ही अलग से पेर इनरजी भी नहीं देने पड़ेगी नया एक्स्ट्रा पेर बनेगा तो देंगे तो बताओ यहां सी एफसी की वैल्यू कैसे निकालेंगे कि भाई सब चार एलेक्ट्रॉन नीचे बैठ है माइनस टू बाय फाइफ डेल्टा नॉट पे और दो एलेक्ट्रॉन उपर बैठ है प्लस थ्री भाई फाइफ डेल्टा लेकिन यहां पर अगर आप देखें तो यह तो पुराना पेर है लेकिन यह दो नए पेर है तो नए पेर में जब आप सी एफ ऐसे निकालोगे तो नीचे कितने एलेक्ट्रॉन है छे इन्टू माइनस टू बाय फाइफ डेल्टा नॉट प्लस तू कि आप लोग को मेरी बात समय बारी है तो यह है जिससे हम क्या गल्विंट करते हैं प्रिस्टल फिल्टिंग अनर्जी की वैली अप लोग ने देखा भी था इस पर वेस्टेशन आया था अब देख लेते हैं उन ग्वेस्टेंस को अब ताज़ा भी होई जाएगा यह कही आया था आवे काला मैच करें कर दो झाल झाल तो देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 6 इंटू यह चला जाएगा माइनस 0.4 डेल्टा नॉट नीचे प्लस 3 इंटू 0.6 डेल्टा नॉट उपर तो माइनस 2.4 डेल्टा नॉट प्लस 1.8 डेल्टा नॉट माइनस 0.6 यह एक आंसर फर्स्ट होगा यह दोनों तो गए भाड़ें D3, B और C में से कोई भी एक चेक्ट कर लो तो B देखो Ti Titanium क्या होता है? Scandium, Titanium Titanium का confusion क्या होता है? 3D2, 4S2 Ti प्लस 3 है Ti प्लस 3 में आएगा D1 तो D1 में तो सोचना ही नहीं एक इलेक्टान होगा एनर्जी हो जाएगी minus 0.4 delta 0 यह बी का अंसर है 4th तो correct answer will be option number इस तरह आप बागी भी चेक्टास तो यह होती है आपके पास crystal field stabilization energy इसको भी आपको इस तरीके से calculate करना आना चाहिए चलिए बहुत ही बढ़िया यह मैंने आपको सिखा दिया है इनमें कुछ में नहीं एक छोड़े टॉपिक्स कवर करने आने चाहिए next देको हम लोग बात करता है applications of CFT crystal field theory CFT के simple simple application है पहला application है वो होता है color of complex तो कोई भी complex compound color क्यों show करता है यह हमें CFT explain करती है तो CFT में बताती है कि देखो complex compounds के इंदर क्या होती है splitting होती है अब अगर पहले जो आपकी dear middles थे उनमें अगर किसी भी lower orbital में कोई unpad electron present है और इस unpad electron के उपर कोई photon आके टकराता है या किसी भी medium से आप इसको energy supply करते हो तो photon आएगा तो energy equal to क्या होती है hc upon lambda यह कुछ energy यानि कुछ wavelength को absorb करेगा wavelength मतलब यह किसी color को absorb करेगा फिर यह उपर जाएगा उपर बहुत कम time के लिए रुकता है around 10 to power minus 8 second और जाके यह वापस से नीचे कूदेगा जब यह नीचे कूदेगा तो बताव यह energy क्या करेगा emit करेगा और जो energy emitted है उससे कुछ ना कुछ corresponding wavelength emit होगी और अगर यह emitted wavelength visible range में आ गई किसमें आ गई जो कि क्या होती है 4000 to approximately 7000 तो आपको कुछ ना कुछ color दिखाई देता है यहाँ पर दो तरह के color होता है यह absorbed color है जिसके बारे में आपको कुछ भी नहीं पता होता है यह emitted color है emitted color यानि आप इसे observed color बोलते हो कौन सा color बोलते हो observed दो तरह के color होता है emitted और observed color absorbed color है ना यह सब एक दुसरे के कि जो आपका emitted color है वो क्या होता है is complementary to observed color absorbed color या wavelength और उसे हम लोग यह basic complementary color cycle से उसका आइडिया लगा सकते हैं विब्योर वी ओ आर यह जाते टाइम अगर उसने red color absorbed किया है आते टाइम वो कौन सा color emit करेगा green color तो यह आपके पास colors होते हैं दूसरी चीज़ आप ध्यान रखना दो special case बता रहा हूं मैं अलग दो क्या है एक तो यह ही normal अगर यही electrons आपके सभी के सभी electrons paired form में हो तो यह जो phenomenon हुआ इसको हम बोलता है d-d transition क्या बोलता है d-d transition तो d-d transition सिर्फ उन complexes में हो सकता है जिन में unpaired electrons क्या हो unpaired electrons अगर electrons paired है आप इस electron को उपर पहुँचा दो उपर पहुचने पर इसका spin change हो जाएगा और spin change is not allowed ठीक है इसलिए no d-d transition possible when there is no unpaired electron तो जब आपके complex के पास unpaired electrons नहीं है क्योंस इलेक्टरोन नहीं है unpaired तो फिर d-d transition possible नहीं होता है ठीक है लेकिन हाँ अगर unpaired electron हो तो d-d transition क्या होता है possible होता है ऐसे देखो अगर आपके पास d5 है रटने की ज़रुद नहीं है बना कर देखो d5 है wfl 1,2,3,4,5 पताओ unpaired electron है लेकिन फिर भी आपे color नहीं होगा पताओ क्यों क्योंकि इसमें जब इस पे electron आएगा और यह excite होके उपर जाएगा इसको अपना spin change करना परेगा and spin change is not allowed so here also dd transition not possible तो इसके अलावा जितने भी complex है इसमें unpaired electron है उनमें dd transition possible है लेकिन d5 unpaired है फिर भी इसमें dd transition possible नहीं है यहीं इसमें color कभी भी आपको dd transition की वैसे दिखाई नहीं देगा most of the complexes color show करते हैं due to dd transition तो कई बार आप से पुछेगा which of the following is colored which of the following will absorb light in visible wavelength ये visible region वो करेगा जिसके पास unpaired electron होगा फिर कुछ complexes ऐसे हैं जिनमें कोई unpaired electron नहीं है लेकिन फिर भी वो क्या show करते हैं color show करते हैं ठीक जैसे आपको example तो दूसरा जो दूसरा phenomenon के उसे color show करते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं charge transfer या फिर कई बार से charge transfer spectra भी नाम दे दिया जाता है ठीक है कंपाउंड हो गया के टू सी आर्टू ओ सेबर इसके लावा आपने प्रेश्चन ब्लू पढ़ लिया है क्या होता है एफ़ई एफ़ई सी एन होल सिक्स बाहर वाला अनदर वाला प्लस त्री में अंदर वाला प्लस टू में दूसरा होता है प्रेश्चन ब्लस ब्लू तो यहां पे कौन होता है एफ़ई बाहर वाला प्लस टू में और अंदर वाला किसमें होता है प्लस टू में ठीक है इसके लिए आपके पास होता है ब्राउन रिंग कॉंपलेक्स एफ़ई एच्टू ओ होल फाइफ एन ओ इन सभी के अंदर चार्ज ट्रांसफर की वैसे कलर दा अब चार्ज ट्रांसफर क्या है जिसे ही MnO4- है MnO4- में इस तरह से इसका स्ट्रक्चर बनता है यह O- है अभी Mn यहां पर प्लस 7 में है इसमें क्या होता है एक एलेक्ट्रॉन जो होता है इलेक्ट्रॉन मोमेंटरली गेट ट्रांसफर्ड फ्रॉम ऑक्सिजन टू Mn एक मोमेंट के लिए यह ट्रांसफर होता है उस मोमेंट के लिए Mn प्लस 6 में चला जाता है फिर वापसे जम्प कर जाता है विदिन दे मॉलीक्यूल मॉलीक्यूल के दो कार्ट की विच में इलेक्ट्रॉन जी चार्ज का ट्रांसफर हुआ है इसलिए यह कंपाउंट क्या होता है कदद होता है इस ट्रांसफर का हम बोलते है LMCT क्या बोलते है LMCT मतलब इलेक्ट्रॉन किदर से किदर गया लिगेंड टू मेटल चार्ज ट्रांसफर LMCT समझ में आदा है फिर यहां देखो यहां भी चार्ज ट्रांसफर होता है यह देखो यह दोनों हमेशा इकिलिब्रियम में एक्जिस्ट करते है कभी इलेक्ट्रॉन इदर से इदर चला जाएगा कभी इलेक्ट्रॉन इदर से इदर चला जाएगा यहां पर दोनों में मेटल मेटल के बिछम ट्रांसफर होते हाँ हम बोलते है MMCT मेटल टू मेटल चार्ज टांसफर याद बद भी रखना है उजब पता होना चलिए है बना कि चार्ज ट्रांसफर है मेटल चार्ज टांसफर यह एफी सीओ फाइफ इसमें उल्टा होता है यह हम सीखेंगे भी सिनर्जिक बॉंडिंग के इंदर कि इलेक्ट्रॉंस मेटल से कार्बर मुनॉक्सेटी तरह आते हैं इसे हम बोलते हैं इसका कलर होता है यहलो तो वैसे एफी के एफी सीओ फाइफ में आपको अनपेड लेक्ट्रॉंस नहीं मिलेंगे कलरलेस होना चाहिए तो कोई कंपाउंड अनपेड लेक्ट्रॉंस नहीं होने के बावजूद भी अगर कलर्ड है किसकी वज़े से होता है चार्ज ट्रांसफर द्यान रख सकता है आप इन चीजों का दो फंडे हैं जिनसे आप चार्ज की बात करते हैं तीसरी आपको देखो एक और चीज साफ साफ दिख रही है है ना क्योंकि मैं आप येवलेंट के अब्सॉप्शन की बात कर रहे है तो अगला पेजी लेता हूं आप समझें एक आपके पास SFL है और एक आपके पास WFL है तो WFL में स्प्लिटिंग एनर्जी जो होगी कम होगी गैप छूटा होगा यहां पर आप देख सकते हैं लार्ज गैप है डेल्टा नॉट इस हाई और इस वाले केस में जो डेल्टा ओ है वो कैसा होगा तो मालो एक एलेक्ट्रॉन यहां से यहां जा रहा है एक एलेक्ट्रॉन यहां से यहां जा रहा है वदाओ यहां से यहां जाने के लिए डेल्टा ओ SFL will be equal to क्या होगा hc upon lambda absorb यहाँ पर कुछ lambda absorb करेगा और यहाँ delta o wfl यहाँ पर भी lambda absorb करेगा बताओ कौन सा lambda जादा होगा तो देखो यहाँ पर max है यह क्या होगा minimum यह यहाँ पर क्या है minimum तो यह क्या होगा max कई बार आप से इसे परसे नहीं पूछ सकते हैं बताओ किस complex में जादा wavelength absorb होगी तभी यह energy gap देख लो जिसका energy gap जादा उसकी wavelength absorb क्या होगी कम जिसका energy gap कम उसकी wavelength absorb क्या होगी जादा यह आपको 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 अभी questions कर लेंगे इस पर किसी चीज जो सका एक और application है second होता है stability of complex तो किसी भी complex की stability का जो true measure है true measure of stability is its formation constant kf या फिर आप उसे उसका stability complex भी बोल सकता है sorry stability constant case stability तो अगर माल लो आपकी पास six coordination number का को यह complex compound बन रहा है जिसमें metal का oxygen number n है m plus 6 cell करके यह ml6 की power n plus बना रहा है यह equilibrium reaction होती है और इसका equilibrium constant जो से हम kf बोलते हैं बहुत simple सी बाद है kf की value जितनी जादा होगी यह reaction उतनी forward जाएगी और complex क्या होगा उतना ही stable इसके लूँ जितनी कम होगी complex उतना ही कम बनेगा यानि उतना ही क्या होगा unstable इसी को अगर हम उल्टा कर दें reaction को ऐसे लिख दें तो यहाँ पर हम इसको decompose करवा रहे हैं समझें बेरी बात को अब आप तोड़ने की बात कर रहे हो इसको हम बोल देते हैं k instability जो की one upon kf के बराबर अब k instability जितना ज़ादा complex उतने आसानी से तोटेगा यानि उतने ज़ादा क्या होगा unstable तो अगर आपको दो तीन अलग-अलग complex दिये वे हैं क्योंकि stability आप किससे चेक कर सकते हो k formation जिसका k formation ज़ादा उसकी stability भी क्या होगी ज़ादा आप से बोल सकते हो कि higher kf implies to more stability and vice versa जो जितना ज़ादा stable उसका formation constant उतना ही ज़ादा हो हाँ अगर आपकी पास formation constant अबलेबल नहीं है तो फिर आप stability को compare कर सकते हो is directly proportional to charge upon size of central metal atom and is directly proportional to strength of ligand ligand जितना strong होगा stability क्या होगी उतना ही ज़ादा देखो complex formation में क्या होता है ligand electron देता है और central metal neutron लेता है जितना strong bond बनेगा complex उतना ही ज़ादा क्या होता जाएगा stable होता है उसके basis पर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं इसमें भी आप ध्यान रखना अगर आपके पास chelating ligand है तो chelating ligand के case में stability क्या होगी ज्यादा as compared to a mono dented ligand अगर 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 आपके पास दो या दो से ज़्यादा क्या होगी यहाँ पर क्या हो रहा है chelation होगी अगर आपके पास दो या दो से ज़्यादा chelating ligand है if both complexes have chelating ligands then उस case में जो stability है complex की वो किस पर depend करती है number of rings pump कि आपके complex ने कितनी rings form की हुई है जिसे मैं आपसे बुलूँ कि मेरे पास complex है यह fe edta minus और fe en whole thrice तो stability इस case में ज़्यादा हो क्यों यह एक hexadented ligand है यहाँ पर number of rings कितनी आएंगी 5, 6, minus 1 और यहाँ number of rings कितनी बनेगी ती अब स्वाइब्स को आप इस चीज को इस चीज पर बनेगा आपको आगे बता दूँएंगा वहाँ बैक बंडिंग होती है तो अगर आपका central metal item सेम है तो strength अफ लिगंड देखोगे अगर लिगंड सेम है तो सेंटल मेंटर्बक्र चार्ज देखोगें अगर दोंगेंगें तो फिर आप आगे move करोगे, ठीक है, कुछ भी सेम नहीं है, तो फिर हमें kf value चाहिए, फिर हम सिर्फ कf value देखे लिए decide कर सकते हैं, कि complex table होगा, या फिर नहीं होगा, तो चलता है, हाँ जी, नहीं होता है, कुछ नहीं होता, वो सिर्फ carbonance के लिए valid है, सिद्विक्स rules सिर्फ और सिर्फ carbonance पर लिए और कहीं लगाई नहीं सकते उसको, इन rules सिर्फ carbonance पर लिए इसके बहुत कम question आते हैं, भी बीच में आया थे इसलिए, एक question देखा था अपनने stability वाला, अब अब आते हैं, बहुत कम आते हैं, बहुत आसान है, कलर आया वह देखना दोनों है, तो यार रखना वाला है, हम, हम एक एका ररा वाला है, बहुत करने परा वाला है, प्रिजन फॉल्स है क्यो प्रिजन प्रिजन फॉल्स कैसे हुआ क्योंकि यहां पर लिगेंड तो दोनों जगह एनस्ट्री स्टॉंग फिल्ड है यहां लिगेंड का नंबर अला रहा है तो हम जो लिगेंड का नंबर ज्यादा होगा उससे नेचर डिसाइड करेंगे अगर यह मिनिमम तो यह मैक्सिमम की तरफ जाएगा तो सी ओ प्लस टू विल एब्सॉब अट हायर वेवलेंड तो यह गलत तो असर्शन फॉल्स कहां पर है एक ही जगह पर है हम सबोगा है कि मजमा आगा है और चलता है पीछे कलार वलर का दिखेते बता दे ना भाई इत्व कल्लों गयाब। मोस्ट्टु स्ट्रीवल एंग थर्ड होना चाहिए और मोस्टेवल भी होना चाहिए तो देखो यहां को बार्ट कॉंसिस्ट होता है प्लस त्री लेकिन यह वीक फिल्ड लिगेंड है यहां निकल प्लस टू एस एफल निकल प्लस टू में डी एट बनता है ख़ाएं डी तो फिल्ड फ्री पूर फाइफ सेक्स सब्सक्राइब निकल नहीं है यह वैसे आंसर होग है थाड तो डाय मैगनेटिक है कोबार्ट प्रस्ट्री में है कि स्ट्राउंफिल्ट लिगेंड है यहीं सब स्थेबल अक्छेइड अजीजए लिगेंड कि स्ट्राउंट लिगेंड है कि स्ट्राउंग अक्छेश प्रॉबल कि स्ट्राउं ऑाजीज़ रेलाई अजीज। अजी? कैसे? कोबाल क्लोरेट है कमसे कलर कैसा है? पिंक तो आपने सॉल्ट में पढ़ लिया है कोबाल प्लस टू स्टेट में पिंक कलर सूर करता है मतलब यह सी यो सी यल्टू होगा सी यो सी यल्ट को पाने डूसल करता है तो पिंक कलर का कॉंपलेक्स बन रहा है मतलब वो सी यो एच्टू होगा सही है और इस से एच्टू से ट्रीट करोगा तो ब्लू कलर का कॉंपलेक्स बन रहा है अब ब्लू कलर कोबाल्ट प्लस 3 स्टेट में शो करता है वो CO CL6 3 माइनस होना चाहिए तो पहला CO CL6 होगा सही है दूसरा CO CL6 3 माइनस होगा सही है और अगर CO CL6 में तो अप्टाइटल होना चाहिए तो दोनों सेम सेम क्यों लग रहे हैं ओप्शन यह गलर रहे है पहला CO CL6 2 वाला होगा और दूसरा CO CL6 3 वाला होगा समझ में आगया यह देखें यह यूजिज में से हैं यह आपका NCRT में से पढ़ना बढ़ेगा सिस प्लाटिन वो ड्रग होता है जो ट्यूमर्स की ग्रोथ के लिए काम में आता है यह दो इनवेदे ग्रोथ ऑफ ट्यूमर्स और देखें एंडेवदे कंपाउंड यूस्वाम्स फॉलीग कोडिनेशन कंपाउंड ऑफ प्लाटिन है और सिस प्लाटिन है सिस प्लाटिन का फामला होता है PT NH3 whole twice लिए सिस फ्लाटिन तो B and D है कहीं A option तो कर लोगे तो कर लोगे तो कर लोगे ते के सब वो ही CFT के वो हाईब्रेशनल लेगा ले बताओ लार्जेस्प्रिटिंग कौन दिखाएगा तर्ड option जो सबसे strong field होगा जो सेंटर वेटम सब में सेम है FE plus 3 में है सबसे strong field होगें कौन है साइनाइड यही answer होगा pressure blue pressure blue में क्या आता है बाहरवाला RN plus 3 में और अंदरवाला plus 2 में है हाँ क्रोस मुल्टिप्ला गरो यहाँ पे प्रस ट्ुओ यह भी तो सकता है nigh यह टरन बूल इसमें बाहर वाला प्लस ट्ू में अगा ख्रोस मिल्टिप्ला गरो अंदर वाला प्रस्टी में आएगा तो यह टरन बूल्स ब्लू है और यह प्रस्च्छन हाँ जी यह ट्राए करो एक बार इसके आप ट्राए करो में आ रहा है बातुछ झाल को झाल आंसर टू एफिसिंसे गोड़ त्री में एफिप्लस थ्री में है एफिप्लस थ्री में क्या बन जाएगा इनर अर्बिटल कॉंप्लेक्स है कॉडिनेशिन नमबर 6 है कितना 1,2,3,4,5 बोल रहा है पैरिंग एनर्जी को इग्नोर कर दो तो 5 इंटू ना चली तो आगे चलते हैं और और फिर बात करते हैं अगले कंसप्ट की इसे हम लोग जानते बैदे नेम ओफ सिनर्जिक बॉंड तो सिनर्जिक बॉंडिंग से पहले मैं आपको एक और चीज़ सिखा दूँ आपके पास ना हमने एक लिगेंट्स का टाइप पढ़ता शुरू में इसको बाद में कर लेंगे पहले सिनर्जिक बॉंडिंग पढ़ते हैं पहले यहाँ है यह फिर एक इंपोर्टेंटर बहुत ही आसान टापिक है इसे हम बंडिंग इन मे्टल कारभॉनल्स भी बोलने है देखो मेटल कारभॉनल्स में क्या होता है जो आपका कार्बन मोनो आक्साइड है इसी को हम लोग कार्भॉनल गृप बोलते हैं कि इसमें कार्बन आक्सियंद की बिच में डबल बॉंन नॉर्मल होता एक कॉडिनेट açık समote के पास सब कि इस सब्सक्राक स्रक्राइब करें कार्द न будете के तर ना भान बी मेटल कार्बनिल बनता है उसमें मेटल को जैसे मैं आपको एक्जामपल देता हूं और एक्जामपल आपने लोग इसका लेक्टर में सब्सक्राइब के पास स्थी है होगा क्या पहले एक कार्बन मोन ऑक्साइट क्रोमिण के साथ एक single coordinate bond बनाएगा यह जो है यह sigma bond बनेगा इसमें donation carbon से किसकी तरफ हो रहा है chromium की तरफ हो रहा है अब आपको दिख रहा है chromium के पास d orbitals हैं जिनके इंदर क्या present एंपेड लेक्ट्रॉंस और यह जो carbon monoxide होता है इसके पास इसके पाइस स्थार एंटी बंडिंग मॉलेकिलर orbitals होता है पाइस स्थार ABMO होता है तो यह अपना electron pair इधर से इधर donate करता है इसको हम बोलता है back donation यहाँ पर क्या हो रहा है back donation from metal to CO group तो दो तरह का donation हो रहा है यहाँ पर कौन से donation है donation from CO2 vacant orbitals of metal to form sigma bond इस तरह से यहाँ पर क्या हो रहा है कि कहानी यह है कि बोथ sigma and pi bonds are being formed between metal and carbon making the metal carbon bond more stable bond order of metal carbon bond जो है वो इससे increase होता है अगर है donation नहीं होता तो इस bond का bond order बढ़के one point something हो जाए यह complete donation नहीं है back donation है मालो one point three हो गया one point five हो गया मतला metal carbon bond के अंदर क्या आ जाता है strong तो यह जो electron आए यह किसके पास carbon monoxide के anti-bonding और तो यह carbon monoxide की जिंदी के खराब करता है तो यह हम simply बोलते हैं कि since electrons are accepted in pi star anti-bonding molecular orbitals of carbon monoxide as a result यह हम chemical bonding में भी पढ़ चुके हैं जब भी electron anti-bonding molecular order में आता है तो bond order क्या होता है decrease होता है as a result bond order of co bond decreases and bond length क्या होती है increase यह भ्यान रखना this is not complete transfer so bond order will decrease slightly and bond length will increase as a result कि आपको बहुत बड़ा change दिखाई नहीं देगा तो सबसे पहले आप यह समझें कि जो donation हो रहा है उस donation से किस पर impact पढ़ रहा है तो co bond का bond order कम हो रहा है और उसकी bond length क्या हो रही है थीक है इतना सीखने के बाद हम यह सीख सकते हैं कि जो co bond order है आप तो focus करो सिर्फ bond order पर बाकी चीज़ों का मुझसे relate कर लेंगे that will be inversely proportional to donation tendency of metal proportionality याद ना रखें सिर्फ समझें कि metal जतना जादा donate करेगी co bond order उतना ही कम होता जाए ठीक है और जो donation tendency है of metal that will be directly proportional to negative charge on metal यानि इसका negative oxidation state will be inversely proportional to positive charge on इसी के basis पर आप से कभी कभी question पूछता है यार मेरे पास है MNCO hole 5 या hole 6 ले लो plus मेरे पास है VCO hole 6 माइनस और मेरे पास है FECO hole 5 आपको co bond order का order बताना है या फिर आप से वो co bond length भी पूछ सकता है इसे कभी यूज नहीं किया है पर advance में यूज चुका है यहां पर एक वो co bond stretching frequency भी यूज करता है स्पेलिंग देख लेना आप देखो bond stretching frequency क्या है energy इनर्जी रिक्वाइड टू एलोंगेट ऑबॉंड तो जो बॉंड पहले से लंबा है उसे लॉंगेट करने में आपको जादा महनत नहीं करने पड़ेगी छोटे बॉंड के लॉंगेट करने में एनर्जी क्या खर्च होती है आप रटने की जगह समझें बॉंड stretching बॉंड को stretch कर रहे हो जितनी एनर्जी देनी पड़ेगी frequency उतनी ही जादा होगी जितनी कम energy frequency क्या होगी तो आप बताओ सी ओ बॉंड डॉंड का ओडर बताओ सबसे बहुत इसको टैक करते हैं वन इसको टू इसको थी आप देखो donation सबसे ज़्यादा कहा हो रहा है हाई एस donation होगा जहां हाई bond order का order है उसका उल्टा किसका order हो जाएगा और जो bond length का order है जो सबसे चोटा बॉंड उसकी stretching frequency क्या होगी सबसे ज़्यादा मेरी बात समझ पा रहा है तो यही आपकी synergic bonding और कुछ भी नहीं है यहाँ पर क्या होता है लिगेंड से metal की तरफ electron जाते है सिग्मा बॉंड बनता है और लिगेंड से वापस metal की तरफ क्या आते है electrons आते हैं और pi bond बनता है back bond बनता है उस दोरान electrons ABMO में जा रहे हैं और किसकी वज़े से क्या हो रहा है bond strength नहीं हो एक तरह से यहाँ पर इनमें back bonding हो रहे है तो यही चीज़ में आपको भी जब stability की बात कर रहा था तब भी लिखाना चाहा रहा था कि due to back bonding due to back bonding the complex attain attains extra stability तो जो complex उसमें extra stability आते है मतलब अगर आप देखो cocn whole 6 3 minus और coen whole 3 plus दोनों में ही cobalt plus 3 में है यहाँ पर chelation है लेकिन फिर भी यह ज़दा stable है क्योंकि cyanide के इंदर क्या हो जाती है cyanide में बहुत strong back bonding होती है तो वो chelation को भी defeat कर सकता है all the exceptional special case है बड़ ऐसे मैं आपको बता रहा हूं कि कि आपने ही आपरी चीज़ सीखी इसमें आपको और कोई difficult question नहीं मिलेगा simple आपको co bond order या co bond नहीं एक और चीज़ मैं आप से पूछ सकता हूं बताओ metal carbon bond order जितना दा donation होगा metal carbon bond उतने स्ट्रॉंग होता जाएगा वदाओ सब स्ट्रॉंग bond किसमें होगा second फिर third और फिर first ये वाला हूं ठीक है तिनको रटे ना सरफ समझें electron कहां से कहां जा रहा है आप आराम चुकर सकते हो अभी question आएंगे देख लेंगे पाद में लिख ले ना पीडियो समय मतना समय जाएगा उसमें सारा है बहुत सारे चीज़े cover कर नहीं है ठीक है अभी मैंना आप से बुलाता लिगेंट्स वैसे आपके यह बस में नहीं है काम नहीं आगा फिर बीगेंट्स दो तरह के होता है आपके पास मलब एक तो तह आप आप आस classical लिगेंट्स ठीक है और एक होता है नॉन ख्लासिकल लिगेंट्स क्या होता है जो सरफ डोनर्स होता है अब अनली डोनर्स एक्सेट नहीं करते है जो भी आपने नॉनर्मल लिगेंट्स देखे है लाहिक झारि अच टू ओ लाहिक आपके पास सील माइनस बियार माइनस एक्सेट्रा नॉन क्लासिकल क्या होता है जो डोनर्स के साथ सात आज वेल अक्सेप्तर्स तो इनको हम लोग pi acid ligands के नाम से भी जानते हैं जब यह electron लेते हैं तो pi की form में लेते हैं इनमें एक example हम देखा जैसे co तो यह क्या है sigma donor है and accepts electrons in pi star abm एक आप क्या होते हैं इस तरह के ph3 हो गया या pph3 हो गया triphenyl phosphine इसके पास क्या होते हैं vacant 3D orbital है तो यह क्या करते हैं donate तो sigma करते हैं plus pi electrons accepted in vacant d orbitals जरूर नहीं 3D हो यह pi acid ligand होते हैं नाम कभी आजा है pi acid ligand जो electrons को pi orbitals यह pi bond की form में क्या करता है accept करता है उन्हें हम लोग pi acid ligand अब जैसे यह हैं ऐसे pi donors भी होते हैं pi donor ligands इनसे भी आप मिल चुके हो आपने compound पढ़ा है सेंडविच कंपाउंड और्गेनिक के अंदर इसमें क्या होता है साइक्लो पेंटा डाइनाइल रिंग होती है बीच में iron होता है इस तर ऐसे तो आप देखें यह जो साइक्लो पेंटा डाइनाइल है साइक्लो पेंटा डाइनाइल इसमें आप देखो यह एक six electron donor है कितना donor है six electron donor तो यह अपने pi electrons donate कर रहा है तो देखो एक दो तीन bond तीन पाई बॉन इने छे electron गोम रहे हैं उनको denote करता है ऐसे ligands को दिखाने के लिए हम इनके आगे इनके नाम के लिए प्रिफिक्स उसकरते हैं इटा हम यहाँ पे लिखेंगे इटा की पावर फाइफ तो यह जो है इसको लिखा जाता है इटा की पावर एक्स एक्स यहाँ पर बूले जाती है है यहाँ पर पाइटा की पावर के लिखेंगे फाइफ मानलो इसकी देगा मैं आपसे बात करता हूँ क्रोमोसीन की में क्रोमियम की साथ बेंजीन रिंग लगा since मैं बेंजीन कितने और दोनेट कर रही है तो बेंजीन भी 6 और उसमें 6 प्हुम रहेया है तो इसके लिए टा की पावर की इस करेंगे 6 तो कई बार आपके पास यूज करते हैं इth میں लिखा-ली PAC क्या है CH2 double bond CH2 पताओ कितना एलेक्ट्रोन डोनर है एक ही पाई बॉन्ड है और इटा की पावर यूज करेंगे तो बाइचांस जैसे नहीं है आपके स्लिव स्कूर बाइचांस की लिखाओ मिल जाए इटा की बार बन टो त्री फॉर फाइफ उसका मतलब क्या है यह आपको प बढ़ता है आइसोमरिजम की तरफ तो अगर मैं आप से हीसोमरिजम की बात करूं हमारे पास आइसोमरिजम वही दो तरह की होती है एक होती है एक होती है structural और दूसरी कौन सी होती है तो जैसे आप और गेनिक में पढ़ते हो बिलकुल वैसे है इस टीरियो में पर दो टाइप आता है कौन-कौन से जी आई एंड ओवाई जिमेंट्रिकल आइसमरिजम आइंड ऑप्टिकल आइसमरिजम तो सिंपल दी बात बता दूं ऑप्टिकल आइसमरिजम शो करने के लिए वह तो हम आपने आगे कवर कर लेंगे तो वहीं पर बात कर लेंगे छूड़ दो स्टुक्ट्रल में अगर मैं आप से बात करूं तो इसमाँ अलग अलग टाइप के आइसमरिजमस हैं हैं अ उसमिजे सबसे पहली हो से हम बोलता है आइं और यहाँ पर क्या होता है कॉम्प करेगा types of ions produced obviously पानी में डालने पर जैसे एक कॉंप्लेक्स है CO, NH3, whole 5, BR, CL2 और एक आपके पास क्या होंगे, अगर आपके और अच्छे से दिखाना चाहों इनको ऐसा बना सकते हो, कि CO, NH3, whole 4, BR, 2, NH3, whole 5, तब भी वह एक ही बात है, तब दो एक हो, कुछ और बनाते हैं, तब आपने लिया, CO, NH3, whole 5, चलो एक बाहर, BR, और एक S of whole ले लो, ठीक है, और एक अंदर ले लो इसको, यहां पर linking में different होता है, तो कौन शो करते हैं, जिनके अंदर क्या प्रेस्ट हो, होते हैं, embedded ligand, अगर किसी complex में embedded ligand present है, तो वो कौन से हैसे में चो कर सकता है, linkage, फर एक्जामपल, मेरे पास एक है यह, FEH2O, whole 5, NO2, SO4, और सेम compound है, FEH2O, whole 5, O9, SO4, तो दोनों सेम है, बस यहां पर donor कौन है, nitrogen, और यहां donor कौन है, oxygen, तो दोनों complex donor atom की form में differ कर रहे हैं, यह होगे linkage isomerism, फिर third जो आती है, उसे हम बोलते है, hydrate isomerism, hydrate देखना तो सबसे आसान होता है, अंदर और बाहर, water molecules के number में differ करते हैं, जैसे CRCL3.6H2O है, उसके लिखने के कई सारे तरीके हैं, एक, सारे के सारे water molecule coordinate form में हो, और CL3, दूसरा CRH2O hole 5, एक CL अंदर, दो CL बाहर और एक H2O water of crystallization की form में हो जाए, CRH2O hole 4, दो CL2 अंदर, एक CL बाहर और 2H2O, इस form में आजए, अब बता दू, इसका color जो होता है, वाइलेट होता है, यह वाइलेट से blue और blue से green की तरफ move कर रहा होता है, यानि, आइसोमरिजम की वैसे compound अपना color भी change कर सकता है, ठीक है, बहुत असान है पैचानना, यह water molecule की बाहर water of crystallization की form में चले जाए, तो से हम hydrate आइसोमरिजम बोलेंगे, और fourth होती है, coordination, coordination, आइसोमरिजम कौन शो करते हैं, जिसमें, cation और NIN दोनों ही complex हो, इनके बीच में ligands का exchange होगा, जैसे अभी आप देखो, पीटी-C-L-4 है, पीटी यह coordination number 4 का बाता है, जब यह plus 2 में हो, तो उसके लिए इसके उपर minus 2 और इस पे plus 2, अब एक CL इदर आजाए, एक NH3 इदर जला जाए, तो CUNH3 whole thrice CL and PT, CL3 NH3, तो यह दोनों एक दुसरे के क्या होगे, coordination isomers, उनको exchange करते जाओ, आपको पता लग जाएगा, उनका number भी calculate कर सकते हैं, वड़ों करने ज़रत नहीं पड़ती हैं अभी तो अपने को, हाल फिला, structural में आपके चार पार्ट हैं, आपको simply सिर्फ identify करना होता है कि दो यह compound दिया हुआ, इसका कौन साइसोमर बन सकता है, चलिए, structuralism के बात, हम बात करते हैं, अगले टाइप की, जो की है, stereoisomerism, तब हम coordination number 6 की बात कर रहे हैं, coordination number 6 में GI, OI, दोनों हो सकती हैं, geometric और optical, तो इसे मैं आप से complexes की बात करूँ, MA5B, MA6, and MA2, MA5 और MA6B, यह किसी भी तरह की isomerism शो नहीं कर सकता है, चाहें GI बोलो चाहें, OI बोलो, तो to show stereo isomerism, for stereo isomerism, at least, two groups should be different, ठीक हैं, दूसरा, coordination number 6 है, तो आपका octahedral complex होगा, तो एक octahedral complex में आपको, अगर हम इनको tag करें, 1, 2, 3, 4, तो रटने की ज़रूद नहीं है, लेकिन आपको एक दूसरे के respect में, cis और trans positions देखनी आनी चाहिए, तो देखो, cis position कौन सी तो, 1 के respect में 2, 1 के respect में 4, 1 के respect में 5, और 1 के respect में 6, यह सब cis positions हैं, अगर आप 2 की बात करें, तो 2 के respect में 1 तो है, count हो गई, 2 के respect में 3, 2 के respect में 5, और 2 के respect में 6, cis position, अगर आप 3 को देखो तो 3 के respect में 4 3 के respect में 2 तो count हो चुकिए 3 के respect में 5 और 3 के respect में 6 ये सब भी कौनसी positions है 4 के लिए बात करो 4,1,4,3 सब count हो गई 4,5 और 4,6 ये सब 6 positions तो हमें 6 देखना ना चाहिए 90 degree पर ये इन 4 के लिए 6 है और trans तो आपको दिखे रहा है opposite वाले जी भूंगे हम ये जो A, B यहाँ पर यूज़ कर रहे है तो A एक monodentate ligand है monodentate अगर आपके पास एक complex है MA4B2 type तो क्या ये GI और OI शो करेगा हमें इनके arrangement देखने होंगे तो आप देखें एक octardal complex अगर हम बनाए तो बहुत simple सी बात है अभी अगर मैं दोनों B को same side रख दूँ और चारों A को अलग तो ये मेरा concise number बन गया और वहीं अगर मैं इसको दोनों B को एक दूसरे के opposite रख दूँ तो अब आप कितनी औरगनिक इतनी औरगनिक पढ़ चुके के अवाराम से पहचान सकते हो तो ये दोनों एक दूसरे के क्या बन जाएंगे trans मैं जादा ग्यान तो नहीं दूँगा लेकिन optical activity अगर आपको देखनी है optical isomerism या optical activity आप इस molecule में क्या चेक करोगे POS अगर POS present है तो no optical optical isomer possible और अगर POS absent है then वो compound optical isomerism अगर आपके molecule में symmetry है तो वो optical होगा और वो optical isomerism शो नहीं करेगा अगर compound में symmetry नहीं है तो obviously वो chiral होगा और chiral होगा तो उसकी mirror image form होगी तो यहाँ देखें symmetry है अगर आप इस plane के along cut करें बीच में से इधर ए इधर है symmetry है तो यह OI show नहीं करेगा तो राधर में इसको पूरा लेकि लिए optical isomerism शो नहीं होगी यह optically inactive होगा यहाँ पर भी symmetry है plane of symmetry यह भी optical isomerism शो नहीं करेगा फिर आपके पास अगले टाइप आप आप इंपॉर्टन है ध्यान में आने चाहिए आपको जब आपके पास तीन एक तरह के और तीन दूसरे तरह के like this CO NH3 whole thrice CL3 इस तरह का complex हो तो यहाँ पर सिस्क ट्रांस तो नहीं होता है लेकिन arrangement अलगलग हो सकता है तो यहाँ पर जो isomerism बनते हो से हम बोलता है facial and meridional तो आप देखें अगर तीनों सेम ग्रूप octahedron के एक face के along लाई करते है तीनों सेम ग्रूप तो इसे हम बोलते है facial isomer यह फिर a simple short form में fact isomer बोला जाता है वहीं अगर आपके तीनों similar groups इस plane में लाई करें यह NH3 यानि तीनों दूसरे के perpendicular हो basically अगर महाँ पर भी होंगे और CL, CL, CL इस तरह इस है यह meridional plane है इसे हम लोग बोलता है meridional isomer या फिर आप इसे simple मर आईसोमर की फार्म से बचाने है यह special type of isomerism है further इसमें भी symmetry है अगर आप इसको यहाँ बीच में से ऐसे cut कर दो इसका PUS इधर NH3, इधर NH3, इधर C, इधर C, इधर C, देख रहा है तो यह कैसा होगा optical isomerism show यह तो दिखी रहा है अगर आप इसको इसके along cut कर दो तो दोनों तरफ C, यह यह वाला plane ले लो पूरा वाई वाला plane यह भी इसके लिए PUS यह भी optical isomerism show नहीं करेंगा लेकिन यह कौन सी show परता है facial और meridional isomerism show परता है ठीक है फिर इसके बाद अब आप चाहो तो एक complexus को तो as it is, रटना पड़ेगा आपको इसे हम बोलता है सारे लिगेंट अलगो M, C, A, B, C, D, E, F तो इसके 15 GI बनेंगे प्लस 15 उसकी mirror image बनेंगी तो आपको याद कुछ रखना है structure draw करनी है और यह देखना है complex आप तो optical active होगा या फिर नहीं होगा फिर देखें इसमें हम और आगे चल सकते हैं और अब हम एक bidentate ligand ले सकते हैं M, A, A, whole trice A, A यहाँ पर एक bidentate ligand है symmetrical bidentate ligand जैसे आप पास हो गया CO, E, N, whole trice 3 plus आपको पहले बता चुका हूँ इनकी bonding कैसे करनी है आपको यह कोबाल्ट है एक bidentate ligand के दोनों bond एक दुसरे से कितना angle पर होने चाहिए 90 डिगरी पर जैसे मान लो यह coordinate bond है NH2 पूरा ओपन करके दिखा रहा हूँ यह थाइलीन, डायमाइन, CH2, CH2 और NH2 एक फिर देखें आप यहाँ पर NH2 CH2 CH2, NH2 यह coordinate bond है ठीक है और थार्ड है यह NH2 NH2 CH2, CH2, CH2 यह भी एक coordinate bond अब आप इसको किसी और तरीके से अरेंजी नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसको यह गुपाओगे तब भी सेम ग्रूप है इसके अंदर किसी तरह की कोई GI नहीं होती है नो GI है बट इस compound is optically active यह optical isomerism शो करेगा यह प्लस क्या बनेगी इसकी mirror image यह नि दो isomer बनेंगे वो optical isomers होंगे D and L form होगी enantiomers कहलाएंगे तो आप इसमें कहीं पर भी जिन लोगों नहीं पता है इसको आप जब भी cut करोगे आप बोलोगे सर में इसको ऐसे cut कर देता हो symmetry है symmetry नहीं है एक molecule पीछे की तरफ है यह वाला part यह वाला plane की उधर है और यह वाला plane की इधर है तो इस plane के अलोग अगर आप POS बनाने ही कोशिश करो तो एक ऐसे है और एक ऐसे है एक इधर है यह वाला और एक इधर यह वाला symmetry नहीं है symmetry का होती जब यह होता और यह होता ऐसे होता तो symmetry होती ही हुआ है ठीक है ना आप ध्यान रखना ही तो रटलो M A A whole thrice and M A B whole thrice दोनों ही optical isomerism तो शो करेंगे ही करेंगे M A B 3 वाला G I और O I दोनों शो करेगा जबकि M A whole thrice वाला सिर्फ क्या शो करेगा सिर्फ क्या शो करेगा O I शो करेगा G I शो नहीं करेगा तो अगर मैं इसके बारे मैं आपसे बात करूँ तो इसके दो possible isomers हैं ध्यान से देखें M A B whole thrice इसमें आप फिर से facial और meridional बना दो क्या बना दो facial का मतलब आपके तीन A जो हैं वो एक बार octidal के face की तरफ ले लो यहां दिखा दूँगा यहां दिखा दूँगा ठीक है face face यह रहा face A और P ठीक है ना इसमें क्या होगा देखो आप इस A से ये भी connect हो गया इस A से ये भी connect हो गया इस से ये connect हो ठीक है तीनो ए जो है वो meridional plane पे आ रहे हैं ठीक है तो आप चाहो तो इसको इसका मारा इसो मर बूल सकते हैं सेम टाइप के group meridional plane पे और अगर सेम टाइप के group octidal के face के along आ जाएं तो यह M ठीक है तो मान लो यहाँ A है और यह B है एक group यह बन गया ठीक है एक आपका A है और तोड़ा घूमेगा मुझे इदर के जब इदर घूमायता हूँ ना नो फिर इस दिखने पाएगा लेगा इदर इदर बिठाना पड़एगा तो यह A है तो अब B मुझे बिठाना तो एक भी यहाँ बिठा तो यह रहा ताय यह पर यह यहां B को बिठाओ तो यहां देखना है पीछे से आएगा इसके से 90 डिगरी पर और यह इस वाले प्लेन में आएगा 90 डिगरी पर इस तरह से आप दिखा सकते हो तो आप ऐसे देख सकते हो यहां पर यहां पर तीनों ए मेरिडियोनल प्लेन में है और यह आपका फेशल आईसोमर है जहां पर तीनों ए जो हैं वह आपके इस ओक्टाहेटरन के फेस के अलों है यह इसके दौर इनमेंट है म आई Khan सो कर सकता है जिए नहीं कर सकता म वीक्लेटरन के लिए हओ और इसके बाद आता है इसमें inic for अगर आप तरह स्वाइशन फोर की बात करो इसमें दो तरह के कंपनेक्स बंथे हैं एक बंथे टेट्र एडरन कभी भी ज जी आई शो नहीं करता क्योंकि इसकी सारी कोईशन्स क्या होती है से आप रोटेट कर दो मॉलिकल घुमतिर के वही आ जाएगा ओ आई शो कर सकता है अगर उसमें क्या प्रेजेंट हो काईरल सेंट है इसमें सीखनेया कुछ भी नहीं है अगर आपके पास स्क्वाइर पेनर तो क्योंकि खुद एक प्लेड में होता है तो यह ऑप्टिकल आईसमरिजम शो नहीं करता है हाँ यह जी आई शो कर सकता है तो जी आई में आप केस बना लो एक केस बनेगा एम एटू बी टू तो देको एम अगर आपके दोनों ए ग्रूप सेम साइड आ जाएं तो सिस साइसमर बन गया और दोनों ग्रूप अपोजिट साइड आ जाएं तो वो आपका कौन साइसमर बन जाएगा अगर आपके पास हो गया सारे ही अलग हैं एम एबी सी डी तो इसके तीन जी आई बनते हैं कितने जी बनेंगे पी एंसी है सिंपल सा चार पोजिशन्स हैं एक को फिक्स कर दो तो एक बार भी हाँ एक बार जी यहें एक बार के बढ़ एक बार माशल दूसरा ही जी और इसके बाद तो किसी को किसी से रिप्लेस करने का फायदा नहीं इधर भी एधर भी एधर भी एधर भी एधर भी घुमा लो लेकिन अगर आपके पास अन्सिमेट्रिकल बाइडेंटिट लिगेंड है तो फिर यह जी आई शू कर सकता है कैसे ऐसे आगर दोनों इसे A और B ये भी हो गया A और B तो ये हो गया cis Isomel है हो गया ना इधर की जगह ऐसे बना अच्ब बन गया आ पतो ठीक लता है और अगर दोनों कहां पर हो जाए растakah A और A B और B ये और ये यह कौन सा इसोमर कहला गया आइसोमर इसम बिल्कुल भी डिफिकल नहीं है आपको कमपॉंट्स की स्ट्रक्चर बना-बना के चेक करना पड़ेगा अप्टिकल एक्टिविटी के बारे में बट यह तो रट लें MAA whole thrice is optically active OI show करेगा बट GI show MAB whole thrice OI GI दोनों शोट करेगा चलिए अब हम कर सकते हैं questions इसको स्ट्रक्ट नोर्स बना दे किसने second lecture को मेरे को बेज़ देना है इसमें lecture 1 के ही है इसमें बेज़ दो हो सकता है मेरे से कही में space हो गई चलिए आईए तब ढूनते है questions पहले भी आते बहुत सारे और मिल जाएंगे इसमेरिजम total number of relatively more stable isomers possible for opto-hedral complex this will be बताओ बाई हले पन्राओ थेज़ allies of the ते आईब चाण वहुत मिल अग्डे टुएर अग्डें ओन्स कर्फ़ 거야 झाल झाल कि दो कैसे देखें अगर आप इसकी बात करें कि सी यू है औक्टार्डल कॉंप्लेक्स है और से सभी मार की बात करता है पहले कि दोनों एसी एन ग्रूप सेम साइड है यह एक एधायलीन डायमाइन और दूसरा एधायलीन डायमाइन ऐसा दिखता है यहाँ पर दोनों सेम साइड है सिस फॉर्म में थोड़ा बहुत स्टेरिक हिंटरेंस होगा लेकिन अगर आप इसी का ट्रांस फॉर्म देखो तो दोनों एसी एन ग्रूप अपोजिट चले गए हैं यह रेलेटिवली मोर स्टेवल होगा इस तरह जादा स्टेवल होगई होगा फिर अगर आप सी यू इन होल ट्वाइस बनाओ इसमें एक एंसी एस बना दो और एक एसीन बना दो देखो एंसी एस कैसा लेगेंड है स्ट्रॉंग फीड और यह कैसा है वीक फीड यह आइसोमर भी क्या होगा मोर स्टेवल होगा और प्लस इसका एक जी आई भी बनेगा जब दोनों सेम साइट एंसी एसीन और जब दोनों पोजिट साइट दो यहां से आगे और तीसरा एंड होल ट्वाइस एंसी एस फुल यह भी एस एफल है प्लस इसका एक जी आई बनेगा वह इससे तो ज्यादा स्टेबल हो कि यह दोनों फील्ड है कितना हुआ है यह कर दोदर दोदर समझ पा रहे हैं क्लियर है पताओ 164 का अंसर बताओ लो अक्षिन स्टेट का बात ही है कौन से कंप्लेक्षिन लो अक्षिन स्टेट आती मेटल की कार्बोनिल्स में इसमें आती है नेगेटिव भी चले जाती है क्यों क्यूंकि पाई एक्सेप्टिंग करेक्टर होता है सिग्मा के साथ पाई बॉन्ड बनता है लो अक्षिन स्टेट में मेटल को क्या बनता है सबस्क्राइब बनता है लेकि सिनर्जिक बॉन्डे में सिग्मा के साथ क्या बन रहा है इसलिए एफिसी ओ फाइफ में आरन का ऑक्षिडिशन स्टेट क्या है जीरो होने के बाद यह पॉन्ड बना रहा है वर्ना कॉंप्लेक्स बनाने के लिए प्रिफर्ड होता है कि हाईर ऑक्षिडिशन स्टेट होनी चाहिए है कि अधाय यह निल्चतु अया यह टाहिए ऊड़ा है यह जाद देखो है हुआ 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 ुख हुआ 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 है इतना स्ट्रॉंग फिल्ड लिगेंड हुआ उसके अनर्जी क्या होगी उतनी ही जाब पता आंसर क्या हो जाएगा थर्ड एनस्टी सबसे स्ट्रॉंग फिल्ड लिगेंड है यह नहीं और फिर फ्रॉंग अप्री, फिर्ड लिए हाव, लिएष प्रॉंग उनस्टी साथ किया हुआ है। झाल झाल तू कौन कौन से जेखो आपको वर्नर की थियुरी को मॉचंटियो दिखाए सब में कोबाल्ट प्लस् 3 में है और कोबाल्ट प्लस् 3 में कौडिनेशन नंबर कितना होता है 6 तो जितने भी न्यूट्रल लिगंड है वो कौडिनेशन नंबर में कॉंट्रिबू declण करेंग बचे कौन दो CL2 तब जा के कॉदिनेशन नमबर 6 होगा इसमें देखें दो CL2 हैं दो ग्रूप अलगे हैं चार ग्रूप अलगे हैं तो यहां पर क्या होगा यह सिस्टांज शो करेगा यह करेगा यह यह सारे NH3 अंदर सिस्टांज शो नहीं करेगा यह देखो 5 NH3 अंदर आपकी अच्छा है आप एक CL को अंदर रख लो या बहार रख लो यह भी सिस्टांज शो नहीं करेगा क्या होगा एक्के लेके हैं यह इनएशन शो कर सकता है यह स्कूरnar मुत्स नहीं है उससे मुझसे इसट्र रूंश पूछा है को यहार पौसीबलिटी हो सकती है क्या इनेश-थ्री बन सकता है उस केस में हो सकता है सी-उ सीय-ईइन कर Wait लेकिन कुछ नहीं बोला तो हम सारे लिगेंट्स को निट्रल लेकर चले अब हरे एक में कुछ ना कुछ केस बना से इसको बड़ी बात कि अगर मैं यहां केस में आओ कि अनेस तरी को दो बहार ले लो तो यहां ही बन जाएगा तीन बहार ले वह नहीं लेना कि तो कर लेना कि अच्छा यह एक चीज़ में आपको बताना भूल गया यह बिर्जिंग वाले लेगेंट्स है तो एक बार आप NCRT भी देख लेना मन टूसी यो होल टैन है उसमें चीज़ ऊट एंच्छा दूंगा वहीं कर ले उसमें पता है अपने पढ़ा हुआ है तीन और दो पांच सीओ यहां सी यो सी यो सी यो तो तीन चार पांच यह होता है MN2 CO10 एक आपके पास होता है क्या सी यो टू सी यो होल एट इसमें क्या होता है कोबाल्ट होता है दो आपस में कनेक्टेड होता है तीन सीयो नॉर्मल कनेक्टेड होता है और तीन सीयो ऐसे और दो सीयो ब्रिज की तरह काम करते है तो यह आपको ध्यान रखना यह पहले भी पूछ चुका है आपसे दुबारा पूछ से नंबर ओफ कॉंप्लेक्स विच विच विल एक्जिबिट सिनर्जिक बंडिंग अमंग तीन हो जाना चीज़ का जाएं तो है ना प्रोग्यों के पास छे लेक्ट्रोन है स्ट्रॉंग फिल लेगें डे पेरिंग तो हो गी हो अब आई सच्वारिज्म का क्रेश्चिन है नहीं आ रहा है बताओ अब तो कल्या आमने अध्याश्वारिश्चिन देदो थोड़े बहुत है हुआ है है थेखो हुआ है अध्याश्वारिश्चिन देदी अब आप ए यह देखो अच्छा बैस्टेन है गुमारा वस्टें लैंग्वेज यह यह क्या है एक tetrahedral complex होगा निकाल लो copper plus 2 D9 में है coordination number 4 है weak field agent 1,2,3,4,5 6,7,8,9 इसका hybridization क्या आएगा 4S और 4P काम में आएगे यह समझ में आ रहा है hybridization क्या होगा SP3 tetrahedral complex यह इतनी wavelength एब्जॉब कर रहा है तो मैं splitting origin निकाल सकता हूँ HC by lambda यह delta T है लेकिन यह कैसा complex है delta O बताओ delta T is equals to क्या होता है 4 by 9 times of delta O solve कर लो आपको अपना answer आएगा नमझ में आया तो अच्छे question ही है दिखते नहीं direct indirect question है highest value of crystal field splitting सब में legend सेम है तो metal अटर के Z effective पर depend करेगा 3D से 4D और 4D से 5D 5D का अगर कोई है उसका Z effective सबसे जाएगा कर ले ना यह आई गया देखो जो मैं कह रहा था CO2 CO whole head number of cobalt cobalt bond is X and terminal co legend is Y cobalt cobalt bond तो एक होता है और terminal co bond तीन इदर तीन इदर 6 होते है तो 1 plus 6 कितना हो जाएज से समझ मैं है optical isomer बताव गश्ट है जुआ कैसरी क्या आप से क्या आप मानते हैं symmetrical by dented है MAA whole thrice यह GI show सिर्फ OI show करता है तो इसकी एक mirror image बनेगी optical isomer कितने हो गए क्या भी सोच नहीं पा रहे हो गए कर लोगे ईसो मेरि आइसो मेरि स्मा आइसो मेरि इसमा आसओ मेरि इसमा यह सब भी तुम कर लोगे यह देखो जल्दी बोले जल्दी जी आई शो करने के लिए एटलीस दो ग्रूप अलग होने चाहिए पांच ग्रूप से यह तो अरगेनिक के मिश्ट्री आ गया पुश कोई सो सोडियम नाइटर प्रसाइट टेस्ट सुलफाइड आयन के लिए हो तेज जा रहे हो भाई नहे हो ए लठाइबाबाय वह भाई आयन दाहे हो भाईबाय ना-सपा हुआ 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 है तो ट्राइमाइन, तीन अमाइन, ट्राइनाइट्रो, तीन एनो टू, कोबार्ड थर्ड आ गया है, इसमें तो आपको क्या मिलेगा, फैक और मर्ग, दो आईसो मर्ग, और वो क्या है, ट्रिस, मालब ट्राइए लिखाया है इसने तो, तो क्रोमियम ऑग्जेलेटो यह जी आई तो शो नहीं करता है, लेकिन ओवाई शो करता है, तो नमबर ऑफ जी आई, तो इसके जी आई तो भाई साब जीरो है, तो आगया है, तो तीन कैसे आ रहा है, जी आई तो नहीं होगा, सी, पहले में सिस ट्रांस, दो स्क्वायर प्रेनर कॉंपलेक्स है, दूसरा वैसे चारो ग्रूप सेम है, एनाई-COO4 वैसे भी टेट्राइटरल होलता है, टेट्राइटरल जी आई शो नहीं करता है, जीरो, पैक मर्थ, दो, सिस ट्रांस, दो सील, सेम साइट सिस, दो अपो मोस्टेबल, पॉर्थ, सेकंड, फॉर्थ, पॉर्थ क्यों, किलेशन भी तो हो रहा है, किलेशन भी तो है, स्ट्रांग फील तो एन भी है, पर एन में क्या हो रहा है, किलेशन, ठीक है, तो करेक्ट अंसर क्या हो राख की, ठीक है, बाकी तरव आप प्रेक्टिस कर लें, कुछी भी नहीं है, आप देख सकते हैं, जो उसके बहुत जादा क्वेशन है नहीं, और वह आप देख सकते हैं, यह देखें, करेक्ट अर्डर अप इंटेंसिटी अफ कलर अप देख सकते हैं, जितना स्ट्रॉंग फीड लिगेंड होगा, उसका गैप क्या होगा उतना ही, ज्यादा, तो वो, अब ध्यान रखना है लेकिन, इस चीजिए में आप गल्दी कर सकते हो, इंटेंसिटी अप दे कलर अफ कंपाउंट्स, यह तो आपका अब्जर्व्ड कलर होगा, अब्जर्व्ड कलर मतलब, एमिटेड वेवलेंथ, यह तो आप एमिटेड वेवलेंथ की बात करो, इसकी कॉम्प्लिमेंटरी कौन होगी, अब्जर्व्ड वेवलेंथ है, वो उल्टी होगी, किसकी एमिटेड वेवलेंथ, कॉम्प्लिमेंटरी कलर साइकल, ब्लू का कॉम्प्लिमेंटरी कौन होगा, रेड, ग्रीन का होगा, रेड, तो ग्रीन की वेवलेंथ कम है, रेड की वेवलेंथ क्या है, ज्यादा है, अब पर सबसे स्ट्रॉंग फिलिगेंड है यह साइनाइट के केस में गैप सबसे बड़ा होगा तो गैप सबसे बड़ा होगा तो इसका लेम्डा एब्जॉर्ब्ड जो है हाइस्ट होगा और अगर इसका लेम्डा एब्जॉर्ब्ड इसका लेम्डा एमिटेट क्या होगा lowest होगा और lowest होगा तो इसका color के intensity भी क्या होगी lowest kolor intensity ये ये ओकर ये i am a red color आपको दिख रहा है इसका जो complimentary हई वो तो green होगा उसकी wavelength क्या होगी कहुंड होगा इसकी कि इंटेंसिटी को किसे कह रहा है कि कर रहा है कि इंटेंसिटी इंटेंसिटी आफ कलर से आपको क्या मतलब है लाइट और अब कि इंटेंसिटी और इंटेंसिटी आफ कलर अफ कलर अफ कमपांट इंटेंसिटी को कैसे रिलेट्ट अगर हम परपल से या वॉयलेट से मुझे करों आपके काम करना इस यह मेरा स्प्रेक्ट्रम है इदर से इदर मैं जा रहा हूं तो कदर की इंडेंसिती क्या और यह कम हुरी ना फोर भी यह इत्चनल करना चैपा जदा है तो शेयते हैं पुसले में से नजेट ल्य है म suggest कहाया करना byड दिश्νेदरन प्रणवसी दॉचनल लाइख द्वान खेंगता है अप्षन्स देखो एक बार हां एनर्जी देख लें उससे बेटर तो फिर तो उप्षन यह हो गया सिंपल सांस नहीं यह नहीं हो गया एक सब्सक्राइब अगर हम एनर्जी से देखेंगे तो cn4- की अपसब है सबसे कम करेगा करेक्ट कर और है ने ने वह थोड़ी बहुत सब्सक्राइब इनर्जी मालो एनर्जी हम क्या करते हैं नंबर और फोटोंस से बांद के चलते हैं लेम्डा से जिसके इंटेज़ी ज्यादा उसके उस उस इनर्जी के फोटों का ही ज्यादा हो सबमें से मि法ष और फोटों से से देखते हैं अगर हम एक बार के लिए सबके नंबर ओफ फोटों सेम मान लें जिसकी एनरजी ज्यादा उसकी इंटेंसिटी क्या होगी ज्यादा वही मैंने पहले यह भी कहा था लेम्डा एमिटेड कम तो आंसर आना चाहिए नि-CN4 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 नहीं सबसे वीकेस्ट कॉन एंड में से और लिए से ल माइनस है तो बीच में C-L- किसी option में आ रहा है क्या इसी में आ रहा है तो यह उल्टा चलेगा यहीं होगा अब अच्छा उल्टा हो गए ना C-L सबसे आगए आना चाहिए यह रहा सौर्ड यह नहीं यह वाला थर्ड वाला है यह वह option based है तुर्ण दिमाल आगे करना पड़ेगा स्ट्रक्चर बनानी है ट्रांस NIBR2 यह तो सेसर यह भी सेसर इंदोन में सेक होगा और मेरिडियोल मेरिडियोल में क्या होता है प्लेन में होता है ए कशच सबसे सूर्ड नहीं करना आपको सिस दिये होंगे उनमें आप का इसे मरेजन देखनी है लास्ट क्षेशन कर लेता है फिर खतम करने इसकी यूजर ज़रूर पढ़ लेना आप एंसी आप इसे कर भी कभी प्रेशन आप कि यह दोनों क्या होता है देखो कॉर्डिनेशन है एक यहां हो सकता है और सॉल्वेट सॉल्वेट यहां हो सकती है कोडिनेशन इसमें एक आंसर थर्ड पका हो सकता है एक यह अप्शन में दिया है अब बनाके देख लो अगर मैं इसका सिस फॉर्म बनाऊं सियार तो दोनों सियल सेम साइड होंगे एक और एक और इधर और एक और इसमें कहीं पर भी सिमिट्र ने ढूंग सकते हैं यह अप्टिकल एक्टिव होगा कर लेंगे ना चलिए बाके बाप प्रेक्टिस करें कुछ भी याद करने का नहीं है आराम से आप इस सारे काम कर सकते हैं ठीक है चलिए तो में तरफ से चप्र खत्म है और इसमें आगे एक क्वेश्चन आया था यूजस पे वह आप जरूर कर लेना यह ना जैमेंट 23 का थ यूजस पर क्वेश्चन था एक बार में देख लेता हूं अब कर लेना उसमें चार-पांच कॉंप्लेक्स दिये थे कॉल्म मैचिंग था वह वह प्वेश्चन आप ज़रूर कर लेना एक बार कर देख लो क्वेश्चन है क्लोरोफिल मिस्मैश्ट कॉंप्वेश्चन तो क्लोरोफिल मेंगनेशन का होता है विटामीन में कोबाल्ट को यह में में स्माच्ट है वॉटर हाड व्लकुल सही है आपको यूजर मिलेगा एडेटी यह का कॉंप्लेक्स बनता है के साथ फोटोग्राफ यह गलत है इसमें एजी S2O3 2- का complex बनता है यह आपको users में मिलेगा D block में पढ़ाया है मैंने आपको इसको Wilkinson's catalyst यह होता है tri RHCl यह RH छोटा हैगा rhodium होता है triphenyl phosphine यह होता है Wilkinson's catalyst और यह NCIT में दियावा है chelating ligand D penicillamine यह lead poisoning को remove करने के काम नहीं आता है A और C first option आप कहांच रजाएगा mismatch ऐसा question फिर से आ सकता है आपके सामने इसलिए users के उपर आप जरूर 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 फोकस करें NCIT में आपको given है D block और coordination और P block सबकी users को बहुत अच्छे से पढ़ ले याद करना है जो जो आपको important देखे है उसको लिखके यादार यादा है